हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? तो देखिए बेटा, आज हम लोग nbs के पार्ट टू में आ गए, लेक्चर है ना, सेशन टू में आ गए। जैसे कि मैंने बोला था इसको हम तीन पार्ट में कंप्लीट करेंगे। सो दिस इज पार्ट टू। तो आज हम लोग आ, उसके लास्ट टाइम हम लोगों ने बात किया था ना बेटा, अलाइलिक और benzylic substitution reaction through NBS, है ना। और मैंने आपको लास्ट टाइम ये भी बोला था कि हम लोग Reeds Reaction की बात भी करेंगे, है ना। और उसके बाद फिर ढेर सारे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे। तो कॉन्सेप्ट्स भी होंगे आज, क्वेश्चंस भी होंगे, दोनों को बहुत बढ़िया तरीके से कर, करते हैं। और जो भी मैंने लास्ट, जो भी हम लोगों ने लास्ट टाइम पे सीखा है, है ना, उसको आज हम लोग अप्लाई करके, है ना, पूरा एकदम ज़बरदस्त मजबूत करेंगे उस कॉन्सेप्ट को। ओके बेटा, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वैग से स्वागत है आप सभी का, most welcome to all of my lovely and प्यारे VKSian, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी रुकावट के। तो सबसे पहले हम लोग बेटे बात करने जा रहे हैं अभी किसकी, Reeds Reaction की। Reeds Reaction में क्या होता है, क्या नहीं होता है, इसका रिएजेंट क्या होते हैं और उसका कैसे प्रिपरेशन होता है, है ना, और क्या ये रिएक्शन है, क्या इसका यूज़ है, क्या एप्लीकेशन है, वो सारी चीज़ें हम लोग समझते हैं। हाँ, बट इतना ज़रूर है कि जो Reeds Reaction है ना बेटे, दिस यहाँ पर जो मैकेनिज्म फॉलो होता है that will be free radical mechanism. कौन सा मैकेनिज्म होता है यहाँ पर? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। और इसलिए मैंने इसको nbs में लिया है क्योंकि यहाँ पर भी अभी हम nbs में जो एलाइलिक और बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं, वहाँ पर हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं बेटे, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं बेटे Reeds Reaction की, ठीक है। तो Reeds Reaction की बात हम लोग करने जा रहे हैं बेटे। अब Reeds Reaction में क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो हम लोग थोड़ा बाद में बात करेंगे। पहले हम देखते हैं कि इसमें बेटा हम लोग रिएजेंट क्या यूज करते हैं, है ना। तो Reeds रिएजेंट, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर Reeds रिएजेंट की बात करते हैं कि यहाँ पर हम लोग रिएजेंट क्या यूज करते हैं, पहले वो समझते हैं बेटे, है ना। और बहुत सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझेंगे। तो यहाँ पर हम लोग बेटा पहला तो हम लोग यहाँ पर S O two and C L two, sulphur dioxide and C L two in presence of, in presence of of है ना, एच न्यू सनलाइट। और आप यहाँ पे कह सकते हो सनलाइट में ही हमें कौन सा मिलेगा, यूवी लाइट, अल्ट्रावायलेट लाइट के प्रेजेंस में हम लोग रिएक्शन कराते हैं। या फिर हम यहाँ पर दूसरा रिएजेंट भी हम लोग बेटे यूज़ करते हैं, यहाँ पर सीधे सीधे इसको हम लोग बोलते हैं S O two C L two, है ना। इसको भी हम करते हैं बेटा क्या, इन प्रेजेंस ऑफ, है ना, इन प्रेजेंस ऑफ, है ना। और जब हम इसका यूज़ करते हैं ना बेटे, जब हम इसका यूज़ करते हैं तो यहाँ पर हम लोग एक्टिवेटेड चारकोल भी यूज़ कर लेते हैं, एक्टिवेटेड चारकोल जो कि रिएक्शन की रिएक्टिविटी को इंक्रीज करता है, इनहेंस करता है। सो S O C L two, है ना, S O C L two, है ना, in presence of, In presence of sunlight, H nu और यूवी लाइट, है ना, उसी में आपका यूवी लाइट आ जाता है, सनलाइट में ही होता है यूवी लाइट, आपका यूवी लाइट आ जाएगा, है ना, अल्ट्रावायलेट लाइट होता है। जो ये जो कंपाउंड है आपका S O C L, S O two C L two बेटा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सल्फ्यूरिल, सल्फ्यूरिल क्लोराइड। इसका जो नाम है वो क्या है, सल्फ्यूरिल क्लोराइड, है ना। तो कुछ इस तरह से ये इसके रिएजेंट हैं। तो अब जो यहाँ पर S O two C L two है, सल्फ्यूरिल क्लोराइड है, चलो पहले इसका हम ये देखते हैं कि इसको हम प्रिपेयर कैसे करेंगे। So next step is preparation of, preparation of, है ना, S O two C L two sulphuryl chloride कैसे बनाते हैं। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं बेटा, एस ओ टू लेते हैं, सी एल टू लेते हैं बेटे, है ना, एस ओ टू लेते हैं और क्या लेते हैं, सी एल टू लेते हैं बेटे, है ना। और इसमें हम लोग क्या करते हैं बेटा, एच न्यू यानी कि यूवी लाइट ले लेते हैं, यूवी लाइट ले लेते हैं और इसमें हम लोग as a catalyst, as a catalyst हम लोग इसमें यूज करते हैं एक्टिवेटेड चारकोल। तो जब हम इनकी रिएक्शन कराते हैं बेटे एक्टिवेटेड चारकोल, तो जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं तो हमें यहाँ से sulphuryl chloride S O two C L two मिल जाता है। क्या मिल जाता है, सल्फ्यूरिल क्लोराइड, सॉरी समझ रहे हो बेटे, सल्फ्यूरिल क्लोराइड मिल जाता है हमको कुछ इस तरह से, राइट। तो ये कुछ आपका प्रिपरेशन हो गया बेटा किसका, सल्फ्यूरिल क्लोराइड का। इस तरह से हम लोग यहाँ पर इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। कहानी बात समझ में आती है बेटे यहाँ तक, है ना, यहाँ तक आपको बात समझ में आती है अच्छे से, बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो अब देखो बेटा क्या है ना कि जब कभी भी Reeds Reaction की बात हो तो इधर आपको S O two C L two, देखो जब कभी भी Reeds Reaction की बात होगी एरो पे यहाँ पर आपको आप समझना पहले रिएजेंट या तो आपको S O two C L two, S O two, S O two N C L two और यूवी लाइट लिखा होगा या एच न्यू लिखा होगा और एच न्यू लिखा होगा, या फिर, या फिर आपका सीधे सीधे S O two C L two लिखा होगा एंड एच न्यू या फिर यूवी लाइट लिखा होगा। बात समझ रहे हो कुछ इस तरह से। तो आप समझ जाना कि कौन से रिएजेंट होंगे बेटा, that will be your Reeds reagent. अब इनका क्या फंक्शन है, कैसे क्या करेंगे, वो हम लोग सब कुछ समझेंगे, एक एक करके बात को समझने की कोशिश करेंगे, राइट बेटे। यहाँ तक बात आपको समझ में आ जाती है कि किस तरह से हम लोग बात करते हैं बेटा ये। तो अब आते हैं बेटा इसका कि इसका रिएक्शन क्या होगा। तो इसका रिएक्शन बेटा देखो किस तरह से हम स्टेप बाय स्टेप आपको समझाएंगे, कैसे कैसे क्या क्या रिएक्शन हो सकता है इसका, वो सारी बातें हम लोग करेंगे। तो जरा देखिए इसका रिएक्शन के बारे में बात करते हैं, है ना, कि इसका रिएक्शन अगर है, इसका रिएक्शन एक्चुअली इसमें होता क्या है ना बेटा कि जो आपका आर एच होता है, पहला, पहली रिएक्शन की बात हम लोग करने जा रहे हैं, जो आपका आर एच होता है, आर एच जो रिएक्ट करता है बेटा किसके साथ, एस ओ टू और सी एल टू के साथ। किसके साथ बेटा, एस ओ टू और सी एल टू के साथ, और किसके प्रेजेंस में बेटे बताओ, यूवी लाइट, यूवी लाइट, और यहां पर क्या होगा, एक्टिवेटेड चारकोल होगा, चारकोल होगा। ठीक है, बात समझ रहे हो, ये हो सकता है। अब इस केस में जो कंपाउंड बनता है बेटे, आपका इस केस में जो फाइनल कंपाउंड बनता है वो आपका बनता है R S O two C L बनता है, R S O two C L, जिसका स्ट्रक्चर आप कुछ इस तरह से बना सकते हो। देखो क्या हो सकता है इसका स्ट्रक्चर बेटे, R S double bond O double bond O C L और प्लस यहाँ से बेटा क्या निकल जाएगा, देखो एच सी एल, बात समझ रहे हो, और ये आपका R S O two C L हो गया और यहाँ से एच सी एल। आप चाहो तो चेक कर सकते हो, R S O two C L और H C L, reaction properly balanced है, है ना। तो यहाँ से हम लोग ये क्या बना सकते हैं बेटा, अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड बना सकते हैं। इससे अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड बना सकते हैं हम लोग यहाँ से, alkyl sulfonyl chloride. So this is alkyl sulfonyl chloride. बात समझ रहे हैं बेटे आप? तो यहाँ से हम लोग अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड बना सकते हैं। तो एक रिएक्शन तो ये, और भी हम आपको रिएक्शन दिखाएंगे। अब इस रिएक्शन का चूंकि यूवी लाइट है, है ना, और सनलाइट जब कभी भी आती है तो बेटा हेल्पर वाली बात हो गई यहाँ पर। बेसिकली आप किसकी बात कर रहे हो यहाँ पर, हेल्पर की बात कर रहे हो। तो हेल्पर की बात करो, इसका मतलब यहाँ पर कौन सा मैकेनिज्म फॉलो होने वाला है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होने वाला है। तो चलो क्यों ना हम सबसे पहले इसका बेटा मैकेनिज्म देख लें कि भाई इस रिएक्शन का मैकेनिज्म क्या होगा बेटे, है ना। तो सबसे पहले हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं, बहुत सिंपल तरीके से इसका मैकेनिज्म हम लोग देखने और समझने की कोशिश करेंगे बेटा। जरा देखिएगा ध्यान से और बेटे गौर फरमाइएगा। तो ये आपका रिएक्शन था और इस रिएक्शन का अब क्या है मैकेनिज्म, जिस reaction is also called Reeds reaction. Reeds reaction की ही बात हम कर रहे हैं, Reeds Reaction क्या होगा मैकेनिज्म देखो। सबसे पहले, सबसे पहले आपका इनिशिएशन होगा बेटे। इनिशिएशन में क्या होता है कि आपके पास सी एल टू है बेटे, सी एल टू है और आपने इसको क्या एच न्यू सनलाइट दे दिया, सनलाइट है आपके पास, देखो यूवी लाइट है ना, एच न्यू और यूवी लाइट। तो क्या होगा बेटा, ये पेयर ऑफ क्लोरीन रेडिकल में कन्वर्ट हो जाता है। So this is pair of chlorine radical, pair of chlorine radical में ब्रेक हो जाता है, होमोलाइसिस हो जाता है। समझ रहे हो कि बेटा होमोलाइसिस कैसे हो रहा होगा, लाइक दिस, एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, कुछ इस तरह से इसका होमोलाइसिस हो जाता है इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट। तो ये आपका पेयर ऑफ क्लोरीन रेडिकल बन जाता है। जैसे ही पेयर ऑफ क्लोरीन रेडिकल बनता है तो बेटा फिर प्रोपोगेशन स्टार्ट होगा। प्रोपोगेशन में क्या होता है जरा समझना कोशिश करना, बात समझने की बेटा, कि जो आपका आर एच है ये, अब इस आर एच के पास क्या होगा बेटा, ये सी एल रेडिकल जाएगा। समझना बेटे, अब इस, जब चूंकि रेडिकल जा रहा है तो अब इससे बेटा रेडिकल बनाएगा, रेडिकल जा रहा है तो रेडिकल बनाएगा, समझ रहे हो बेटे बात। तो ऐसे टूटेगा और एक सी एल यहां पर ऐड हो जाएगा, है ना। तो बेटा यहां से जो बनेगा क्या ये आर, समझ रहे हो बेटे, यहां से देखो ये आर है ना, अरे सी एल, जस्ट मिनट बेटे, सी एल, सी एल यहां पर ऐड नहीं होगा। बेसिकली ये क्या करेगा बेटा, आर फ्री रेडिकल बना देगा और प्लस यहां से ये एच सी एल गैस बाहर निकाल देगा। देखो एच सी एल गैस बाहर निकल रही है, ये एच सी एल। तो यहां पर अल्काइल फ्री रेडिकल बन गया। क्या बन गया बेटे, अल्काइल फ्री रेडिकल बन गया।
ये आपका अल्काइल फ्री रेडिकल। अब ये जो अल्काइल फ्री रेडिकल है, अब जरा इस बात को समझना, ये जो अल्काइल फ्री रेडिकल है ना बेटे, अब ये क्या करेगा, बात को समझना है ना। तो इसमें जो अल्काइल फ्री रेडिकल होता है बेटा, अब देखो क्या हुआ, पहले सबसे पहले देखो यहाँ पर क्या था बेटा, सी एल टू था, इसका काम हुआ, आपने लाइट दिया, ये आपका पेयर ऑफ क्लोरीन रेडिकल में ब्रेक हो गया। फिर ये रेडिकल जाके अटैक किया, जिससे जो रेडिकल बना वो आर एच पे जाके अटैक किया और उसने एच सी एल गैस बनाया और बेटा आर अल्काइल फ्री रेडिकल बन गया। अब बच क्या रहा है, एस ओ टू बच रहा है। तो अब ये जो अल्काइल फ्री रेडिकल ये एस ओ टू के पास जाएगा। और बेटा आपको पता है कि जो एस ओ टू होता है, इसका अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें बेटे, है ना, तो इसके पास देखो, इसके पास सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, है ना, तो टोटल सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिक्स हैं। तो इसके पास क्या होगा, ये एस ओ टू के पास जाएगा बेटे कुछ इस तरह से, जरा देखिएगा ध्यान से जनाब, गौर फरमाइएगा। और इसके पास देखो दो इलेक्ट्रॉन है और ये आपका एस ओ टू, ऐसे लिख दूं, ये देखो। और यहाँ पर अटैक मारने के बाद बहुत इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर सामने आती है, पता है क्या सामने आती है बेटा, जरा देखिए एक और एक बहुत बढ़िया चीज सामने आएगी। ये दोनों मिलकर एक बॉन्ड बना लेते हैं, कोई इलेक्ट्रॉन किधर ट्रांसफर नहीं हुआ, जस्ट म्यूचुअल शेयरिंग हो गया। तो बेटा यहाँ पर क्या आर एस ओ टू बन जाएगा और एस ओ टू पर क्या एक इलेक्ट्रॉन बच जाएगा। वाह क्या जबरदस्त मैकेनिज्म, जरा देखिए बेटा, है ना। तो ये आपका एक फ्री रेडिकल अल्काइल का जो एस ओ टू के साथ है वो फ्री रेडिकल जनरेट हो गया बेटे, बताओ जल्दी से बताओ बेटे, है ना। तो ये जो फ्री रेडिकल है इसको हम बोलते हैं, है ना, alkyl sulphonyl chloro, alkyl sulphonyl radical. क्या बोलेंगे इसको, alkyl sulphonyl radical, alkyl sulphonyl radical. तो ये रेडिकल आपका बन गया यहां से। और जैसे ये रेडिकल बनता है, बस सिंपल बेटा ये क्या करेगा, फिर से अगेन ये आर एस ओ टू जो फिर रेडिकल है आपका, ये फिर से सी एल टू के पास जाएगा, सी एल टू के पास जाएगा, ये सी एल टू आपके पास है, है ना, सी एल टू इसके पास आएगा, ये यहाँ पर होमोलाइसिस होगा। अब ये सी एल यहाँ पे ऐड हो जाएगा और ये फाइनली बना देगा तो वो क्या आर एस ओ टू था, और बेटा यहाँ पर सी एल, क्योंकि इसका एक इलेक्ट्रॉन इसका एक इलेक्ट्रॉन मिलके सी एल बना देगा और प्लस यहाँ से सी एल रेडिकल फ्री हो जाएगा। और ये जो सी एल रेडिकल फ्री हो गया है ये फिर यहाँ जाएगा, फिर ये आर एच के साथ रिएक्ट करेगा, फिर रिएक्शन आगे बढ़ेगा और इस तरह से चैन क्या होती जाएगी, प्रोपोगेट होती जाएगी। इस तरह से चैन क्या होती जाएगी, प्रोपोगेट होती जाएगी। और आप देखो फाइनली बेटा क्या आपने कंपाउंड बना लिया क्या, देखो अगर आप इसका स्ट्रक्चर बनाओ तो देखो आपका अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड आपका बन चुका है, अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड आपका बन चुका है बेटे, जस्ट मिनट बेटे, अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड आपका बन चुका है। So this is your alkyl sulphonyl chloride, है ना। तो ये आपका एक रिएक्शन का एक पार्ट ये था जो हमने कंप्लीट किया प्रॉपर मैकेनिज्म के साथ। तो आपने शायद मैकेनिज्म भी देख लिया बेटे, रिएक्शन भी देख लिया कि किस तरह से हो रहा है, प्रिपरेशन भी आपने देख लिया इसका, रिएजेंट क्या होते हैं, preparation of S O two C L two कैसे होता है वो आपने देखा, और उसके बाद फिर अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड आप कैसे बनाते हो Reeds Reaction से, आपको ये भी पता चल गया, राइट बेटे। आप यहाँ तक समझ गए बात क्या थी एक्चुअली में। इसका एक रिएक्शन बेटे और है जो हम लोग यहाँ से, अ, उसकी बात भी करते हैं। चलो नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं। अब नेक्स्ट रिएक्शन बेटा इसका जो है वो क्या है, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जरा देखिएगा, है ना। तो अब जो नेक्स्ट रिएक्शन की हम लोग बात करने जा रहे हैं बेटा, देखो ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दी, जरा ध्यान से देख लो आप बेटा।
In presence of H nu sunlight. एक बार नजर डालो, देखो सारी चीजें मैंने आपको बताई अभी, देख लिया आपने सारा कुछ बताया। फिर इसके बाद हमने क्या किया बता, preparation of alkyl sulphonyl chloride, देखो ये आर एच था, S O two C L two H U है ना, उसके बाद ये देखो आपका बन गया अल्काइल सल्फोनाइल क्लोराइड बन गया एच सी एल, और इसका मैकेनिज्म फिर मैंने आपको बताया। तो ये मैकेनिज्म पूरा डिटेल में जो जो मैंने बोला सब यहाँ पर प्रॉपर तरीके से लिखा हुआ है। बाद में क्या होंगे, जो भी रेडिकल्स बचे हुए होंगे बेटा वो आपस में कंबाइन हो जाएंगे और रिएक्शन टर्मिनेट हो जाएगा, है ना। तो उसके लिखने की जरूरत नहीं, वो अंडरस्टूड है कि आप समझ गए होंगे। तो चलिए अब आगे बात करते हैं बेटे, और बात करते हैं अब हम लोग यहाँ पर क्या, जरा देखो ध्यान से देखो, Reeds Reaction है जहां पर हम प्रिपेयर करेंगे आर सी एल अल्काइल हैलाइड या अल्काइल क्लोराइड बनाएंगे फ्रॉम आर एच, अल्केन से अल्काइल क्लोराइड बनाएंगे, और यहां पर भी हम Reeds Reaction का यूज करते हैं। और इस केस में हम कैसे करेंगे, क्या करेंगे, थोड़ा सा उस बात को आप समझते हैं बढ़िया तरीके से। तो यहां पर भी Reeds Reaction की ही बात होगी। और यहां पर जो हम बेसिकली रिएजेंट, रिएजेंट तो आप समझ रहे हो क्या क्या हो सकता है बेटा, जरा बता दो एक बार इसमें क्या क्या रिएजेंट हम लोग यूज कर सकते थे। एक तो आपका S O two N C L two in presence of sunlight, या फिर हम क्या प्रेजेंट क्या यूज कर सकते हैं बेटा, S O two C L two in presence of sunlight, या फिर यूवी लाइट भी होगा, ठीक है ना, सनलाइट और यूवी लाइट और यूवी लाइट। तो ये बार बार बोलने की जरूरत नहीं है, इनमें से हम कोई सा भी रिएजेंट यूज कर सकते हैं और इसका यूज करके फिर आगे बढ़ते हैं और जरा देखते हैं क्या होगा बेटा। तो Reeds Reaction में अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखो क्या होगा बेटा, आपके पास फिर से मैं यहाँ पर हिंट डाल रहा हूँ कि यहाँ पर अभी भी हम Reeds Reaction की बात कर रहे हैं, बट अब इसके थ्रू हम क्या बनाने जा रहे हैं जरा देखो। This is also Reeds Reaction. इसमें क्या होगा बेटा, देखो आपका आर एच होगा अल्केन, है ना ये अल्केन, और इसमें आप डालोगे sulphonyl chloride S O two C L two, किसके प्रेजेंस में बेटा, सनलाइट के प्रेजेंस में, है ना। और ये आपका सल्फ्यूरिल क्लोराइड है, आपको पता है, this is your sulphuryl chloride, chloride, right बेटे। और यहां से आपका पता है क्या बनेगा, देखो आर एच है और यहाँ पर S O two C L two, तो आर सी एल बन जाएगा बेटे, और प्लस यहाँ पर आर सी एल का पीपीटी और एस ओ टू गैस निकल जाएगी और एच सी एल गैस निकल जाएगी। कुछ याद आ रहा है बेटे कि रिएक्शन कितनी अच्छी रिएक्शन होगी? This is a very effective reaction, very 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 effective reaction. क्यों ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिएक्शन होगी, क्यों? क्योंकि बेटा एक बात समझ रहे हो, यहाँ पर जो गैस है वो निकल जा रही है, सी एस ओ टू निकल जा रहा है, एच सी एल गैस निकल जा रही है, एस्केप आउट हो जा रही है, जिनका अमाउंट कम होगा, so according to Le Chatelier's principle reaction और फॉरवर्ड जाएगी, बहुत अच्छा यील्ड यहाँ पर आर सी एल का मिलेगा। बात समझ रहे हो? This is a very good reaction, this reaction is called Reeds reaction. अब आप कंफ्यूज मत होना, एक रिएक्शन मैंने आपको और बताया था, याद करो डार्जेन रिएक्शन, वो अलग था, इसका मैकेनिज्म मैं आपको बता चुका हूं। डार्जेन रिएक्शन अलग था, देखो थोड़ा सा डिफरेंस है उसमें, यहाँ पर अल्केन है, वहां पर अल्कोहल था, और वहां पर हमने डाला था, ये डिफरेंस मैं आपको इसलिए बता दे रहा हूं कि गड़बड़ मत करना, वहां पर S O C L two था, क्या था बेटा, S O C L two था, और S O C L two था पहला केस, तो यहाँ पर एस एन आई मिला था हमको, याद है बेटा, और यहाँ पर क्या बन गया था, देखो आर सी एल बन गया था, रिटेंशन हुआ था, याद करो, पूरा मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पर आरसीएल हुआ था और उसके बाद फिर SO2 यहाँ पर भी निकला था और HCl यहाँ पर भी निकला था, याद करें जनाब आप। और जब SNI की बात हुई थी तो यहाँ पर रिटेंशन हुआ था, रिटेंशन हुआ था और हमने ROH लिया था और जब हमने SOCl2 डाला था, SOCl2 डाला था तो वहाँ पर SN2 मैकेनिज्म फॉलो हुआ था, वहाँ पर इन्वर्जन हुआ था और यहाँ पर भी SO2 और HCl निकला था। तो गड़बड़ मत करना बेटे, गड़बड़ मत करना बिल्कुल भी। तो ये जो आपका ये डार्जेन रिएक्शन यहाँ पर अल्कोहल से हम बनाते हैं अल्कोहल आरसीएल, बट ये जो आपका SOCl2, ये SO2Cl2 नहीं है, this is your thionyl chloride, thionyl chloride. तो दोनों में डिफरेंस आप समझ के रखो बेटे। यहां पर आपका जो SO2Cl2 है दिस इज रीड्स रिएजेंट, और ये आपका जो है आ, क्या है, क्या नाम है इसका, सल्फ्यूरिल क्लोराइड है बेटे, सल्फ्यूरिल क्लोराइड है आपका। और जबकि जबकि जब आप बात कर रहे हो यहाँ पर SOCl2 की, तो SOCl2 आपका डार्जेन रिएक्शन में यूज होता है, ये यहाँ पर यूज होता है बेटे, और ये आपका रीड्स रिएक्शन में यूज होता है, बात समझ रहे हो, and this is your thionyl chloride. तो आप जो है ना कंफ्यूज मत होना, गड़बड़ मत करना बिल्कुल भी, क्योंकि बहुत ज्यादा सिमिलर लग रहा है रिएक्शन, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, बिल्कुल सिमिलर दिख रहा है। तो ये रिएक्शन मैंने बोला था ना बहुत ज्यादा इफेक्टिव, क्योंकि जो गैसेस बन जा रही थी वो उड़ जा रही थी, स्केप आउट हो जा रही थी, सो दैट रिएक्शन का यील्ड बहुत अच्छा हो जा रहा था और बहुत ही इफेक्टिव रिएक्शन मैंने आपको बोला था। तो आप अल्कोहल से यहाँ पे आरसीएल बना सकते हो यूजिंग डार्जेन रिएक्शन, आप यहाँ पर अल्केन से अल्काइल क्लोराइड बना सकते हो using Reeds reaction, using Reeds reaction. कहानी समझ में आ रही बेटा? तो अब ये जो रिएक्शन है, ये वाली रीड्स रिएक्शन की बात करें, अगर हम बात करें यहाँ पर किसकी बेटे, रीड्स रिएक्शन, एकदम चलते हैं वो नेक्स्ट में और बात करते हैं रीड्स रिएक्शन की ही बात करें अगर हम, तो यहाँ पर आपने क्या लिया, आर एच लिया है ना, एक बार मैं फिर से लिखना चाहूंगा, और यहाँ पर आपने SO2Cl2 लिया in presence of sunlight, okay बेटे, और आपने क्या बनाया यहाँ पर, आरसीएल बनाया, और प्लस आपने यहाँ पर SO2 गैस बना, और प्लस यहाँ पर बेटे क्या बना, HCl गैस बना, राइट। ये अब इसका मैकेनिज्म क्या होगा वो देखते हैं। सबसे पहले mechanism of this Reeds reaction, so mechanism of Reeds reaction, Reeds लिख दे रहा हूं, तो समझ रहे हो ना कितना मस्त चीज आ गया कि आपने डार्जेन रिएक्शन भी देख लिया और ये रीड्स रिएक्शन भी देख लिया, और दोनों में क्या बेसिक डिफरेंस है। अब आपको ये कंफ्यूजन कभी नहीं रहेगा, क्योंकि काफी लोग इसमें कंफ्यूज आते हैं कि अरे कौन सा रिएक्शन है, है ना। तो ये चलो जरा देखो इस चीज को। पहले स्टेप बेटा इसमें क्या होगा कि जो आपका SO2Cl2 है, अब समझिएगा बात को, जो SO2Cl2 है बेटा, SO2Cl2 का स्ट्रक्चर अगर हम बनाएं तो कुछ ये बनेगा। चलो यहीं पे बना देता हूं मैं, ये देखो SO2Cl2, आपका ये जो सल्फ्यूरिल क्लोराइड है ये है, है ना, सनलाइट आपने दे ही रखा है, इसके प्रेजेंस में बेटा क्या होगा, रेडिकल इनिशिएट हो जाएगा, इनिशिएशन होगा आपका, रेडिकल बन जाएगा, और यहाँ पर बन जाएगा आपका C L S double bond O, ये और ये फ्री रेडिकल, और ये क्लोरीन रेडिकल फ्री हो जाएगा। चलिए यहाँ तक बात समझ में आती है। जैसे क्लोरीन रेडिकल फ्री होगा बेटा तो तुरंत ये कहाँ जाएगा, देखो आप जरा सा यहाँ पर सीधे सीधे बेटा ये कहाँ पर जाएगा, देखो जरा आर एच के पास जाएगा, तो ये क्लोरीन रेडिकल आर एच के पास जाएगा, आर एच के पास जाएगा और यहाँ पर चूंकि रेडिकल है तो रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होगा, जैसे ब्रेक हो जाएगा। और बेटा बताओ यहाँ पर फिर से ये एच सी एल, वैसे मैकेनिज्म आ रहा है कि नहीं आ रहा बेटे, एच सी एल और प्लस यहाँ पर आर फ्री रेडिकल दे देगा। अच्छा एक चीज़ समझो बेटा, यहाँ पर आर है मतलब कार्बन का है, तो यहाँ पर सी एच बॉन्ड है और यहाँ पर एच सी एल बॉन्ड है। जो एच सी एल बॉन्ड है ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है with respect to this C H bond. आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से देख सकते हो डिफरेंस, यहाँ पर ज़्यादा आएगा और यहाँ पर कम आएगा। सी और एच के बीच में डिफरेंस कम आएगा, यहाँ पर ज़्यादा आएगा, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा आ जाता है इसका मतलब स्ट्रॉन्गर बॉन्ड हो जाता है। ठीक है, तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है तो आप यानी वीक वीक बॉन्ड से स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जा रहे हो, इसका मतलब क्या है बेटा कि ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड की तरफ जा रहे हो। इसका मतलब जब कभी आप लेस स्टेबल से मोर स्टेबल जाते हो तो हमेशा एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। इस रिएक्शन का जो डेल एच होगा वो निगेटिव होगा। देखो कैसे भी क्वेश्चन बेटे पूछे जा सकते हैं, किसी भी तरह के क्वेश्चंस, किसी भी तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। और जैसे ही आर रेडिकल बना, अब बेटा आपको पता है कि जैसे ही आर रेडिकल बना, सीधे सीधे इसके बाद पता है बेटा ये अब इस रेडिकल से जाएगा मिलेगा, तो ये जो आर रेडिकल है ये अब जाएगा किसके पास बेटा, देखो सी एल है, एस डबल बॉन्ड ओ है, देखो ये है और ये है। यहाँ पर आप फिर से हेट्रोलाइसिस करा दोगे, हेट्रोलाइसिस जब बेटा होगा तो अब यहाँ पर ये जो आर और सी एल है, जस्ट मिनट बेटे, यहाँ पर जो आर और सी एल है बेटे ये दोनों मिल जाएंगे और यहाँ पर मिलने के बाद ये क्या बना देगा, आर सी एल बना देगा। और प्लस देखो बेटा ये एस ओ टू बन जाएगा। देखो एक लोन पेयर फ्री हो गया कि नहीं इसका, तो यहाँ पर एस ओ टू गैस बन जाएगा। फाइनली आप देखो कि एस ओ टू गैस भी बन चुकी है, राइट, एच सी एल गैस भी बन चुकी है, आर सी एल भी बन चुका है। बताओ बेटा कंप्लीट मैकेनिज्म Reeds Reaction के आपके सामने आ गए। So this is very useful reaction, this is very useful reaction, this is very useful reaction बेटे, वेरी यूजफुल रिएक्शन हाँ फॉर कन्वर्जन ऑफ, यहां से हम है ना alkane to alkane to alkyl chloride. तो ये बहुत यूजफुल रिएक्शन है alkane to alkane alkyl chloride, यानी कि आर एच से आर सी एल बनाने के लिए ये बहुत ही अच्छी रिएक्शन है बेटे। क्यों अच्छी है? क्योंकि यहाँ पर यील्ड बहुत अच्छा होगा, जो गैसेस हैं वो एस्केप्ड आउट हो जाएंगी और आपको प्यूरिफाइड फॉर्म में आर सी एल मिलेगा। दैट्स वाई उसका यील्ड बहुत ज़्यादा होगा, रिएक्शन बहुत ज़्यादा फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगी। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने आ गई। बात क्लियर है बेटे? अब जैसे कि सपोज आपने nbs का फंक्शन तो देख लिया, nbs का फंक्शन तो देख लिया है ना, तो इसका जो रिएक्टिविटी होगा रेडिकल के लिए, इसका भी जो रिएक्टिविटी ऑर्डर होगा बेटे, है ना, ध्यान रखो बेटा, आ, सिंपल जो इसका रिएक्टिविटी ऑर्डर होगा है ना, वो थ्री डिग्री रेडिकल, उसके बाद फिर टू डिग्री रेडिकल और उसके बाद फिर वन डिग्री रेडिकल की तरफ होगा, कुछ इस तरह से।
बात समझ रहे हो, बात समझ रहे हो? तो कुछ इस तरह से इसका भी रिएक्टिविटी ऑर्डर होना चाहिए और ये कुछ होगा इस तरह से, राइट। तो this is your Reeds reaction. तो हमने Reeds Reaction भी बेटा कंप्लीट कर लिया है ना। देखो मैंने सारा चीज़ ये रिएक्शन आप देख सकते हो, Reeds reaction good method, by products are gas, है ना, एस्केप्ड आउट, है ना, प्योर आरसीएल बनता है यहाँ पर। ये पूरा का पूरा रिएक्शन यहाँ पर हमने आपको मेंशन करके दिखा दिया कि भाई कैसे क्या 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 हो रहा है। सो दिस इज बेटा, this is your Reeds reaction. तो समझ में आ गया बेटा Reeds Reaction क्या है, है ना। तो Reeds Reaction आपने समझ लिया है ना। इसके क्वेश्चन हम आगे देखेंगे, है ना, मिक्स क्वेश्चंस देखेंगे इसके, बट आपने प्रोसेस पूरा समझ लिया कि Reeds Reaction क्या है, है ना, और डार्जिन रिएक्शन में क्या डिफरेंस है Reeds Reaction में, वो भी आपको क्लियर हो गया। nbs में हमने क्या क्या, nbs में हम लोग अभी तक कौन सी बात कर रहे हैं बेटा, अलाइलिक और बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात कर रहे हैं, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं, जो हम लोग लास्ट क्लास में बात की थी, उसी से रिलेटेड आज हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यहाँ पे, ठीक है बेटे। चलिए तो चलिए बेटे अब बात करते हैं मस्त मस्त जबरदस्त क्वेश्चंस के, एकदम एक से एक गर्दा क्वेश्चन की बात करते हो, करते हैं प्रैक्टिस, देखते हैं क्या हमने जो सीखा है उसको जबरदस्त तरीके से अप्लाई करके देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बेटे और क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले, देखो सबसे पहले क्या बेसिकली हम इसी की बात करने जा रहे हैं। यहाँ पर हम लोग बात करने जा रहे हैं बेटे किसकी, आप जरा ध्यान से देखें। यहाँ पर जो भी बात होने जा रही है आप क्लियरली देखें यहाँ पर बेटे क्या कि क्वेश्चंस ऑन सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, मतलब यहाँ पर N B S C C L four की बात होगी, मतलब कहीं पर अगर केवल nbs भी लिखा है तो आप अंडरस्टूड मान लेना कि वहाँ पर हम लोग इन क्वेश्चंस में सी सी एल फोर और हेल्पर की बात कर रहे हैं, मतलब हीट हो सकता है, सनलाइट हो सकता है, राइट, यहाँ पर पेरोक्साइड हो सकता है, ए आई बी एन हो सकता है, है ना, वो सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी। और यहाँ पर हम लोग जो बात करेंगे आज किसकी बात, यहाँ पर कौन से क्वेश्चन की बात करने जा रहे हैं, एलाइलिक एंड बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन की बात करने जा रहे हैं, एलाइलिक एंड बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन की बात करने जा रहे हैं, जो कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बहुत अच्छे तरीके से बहुत डिटेल में सारी चीज़ें एक एक करके चुन चुन करके बताई थी मैंने। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए आपके पास बेटा देखो यहाँ पर क्या है, N B S C C L four H new है, ठीक है। तो अब देखो कैसे करना है, आप फटाफट देखते जाओ, मैं बनाता जाऊँ क्वेश्चन। एक बार आप पॉज करके, मैं बोलूंगा नहीं, आप एक बार जो जब भी मैं उस क्वेश्चन पूछूं आप एक बार पॉज करके आप खुद ट्राई करो और आप करते चले जाओ फटाफट। देखिए इसमें क्या करना है बेटे, यहाँ पर सी फोर्टीन है, यहाँ पर ये है बेटा, बताओ क्या ये जो हाइड्रोजन है क्या ये आपका एलाइलिक है? Yes, hydrogen single single double, तो इसी का रिप्लेसमेंट होगा, ये तो पता चल गया। तो अगर ये रिप्लेस होगा तो उसका तरीका क्या होगा बेटा, सबसे पहले बात को समझो। अगर इसको रिप्लेस कराओगे तो यहाँ पर एक फ्री रेडिकल जनरेट होगा, तो आपका सी एच टू और देखो सी एच और ये सी एच टू फोर्टीन, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है ना। रुको एक सेकंड, एक काम और कर लेते हैं, इसका साइज थोड़ा सा कम कर लेते हैं, है ना, ये हो जाएगा। और उसके बाद तुरंत बेटा पता है क्या करो, इसका तुरंत रेजोनेट। देखो जब कभी भी आपको बेटा N B S C C L four के, अ, क्वेश्चंस मिले तो जो भी रेडिकल बने अलाइलिक या बेंजाइलिक होगा तो रेजोनेंस तो होगा ही होगा बेटा, तो उसका तुरंत रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना लो। तो जैसे सर आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे तो बेटा बताओ ये वन टू थ्री हो जाएगा, तो रेडिकल वन से थ्री में चला जाएगा और बेटा डबल बॉन्ड टू थ्री से टू वन में चला जाएगा। तो फर्स्ट मेक इट्स स्केलेटन, तो इसका स्केलेटन आपने जो बनाया वो C H C H two है और बेटे यहाँ पर है फोर्टीन। कहानी समझ रहे हो बेटे? तो देखो रेडिकल अब आपका यहाँ पर चला गया, रेडिकल यहाँ पे डबल बॉन्ड टू थ्री से टू वन में शिफ्ट हो गया, शिफ्ट हो गया, देखिए ये हो गया शिफ्ट। जैसे ये हो जाए उसके बाद फिर आप यहाँ पर क्या करो, ब्रोमीन फ्री रेडिकल का अटैक करा दो, है ना, सिंपल तरीका, क्योंकि मैकेनिज्म आप आपको पता है। अब आप सीधे ट्रिक्स और टेक्निक से कंपाउंड बनाएं, तो जब आप यहाँ पर कराओगे तो एक तो यहाँ पर ब्रोमीन इस वाले रेडिकल में अटैक करेगा और यहाँ पर इस पर अटैक करेगा। तो बताओ बेटा पहला कंपाउंड क्या बन जाएगा आपका, C H two B R C H double bond C H two, और बेटा दूसरा कंपाउंड जो आपका बनेगा देखो C H two double bond C H और यहाँ पर सी एच टू और फोर्टीन है बेटे, और यहाँ पर आपका बी आर लग जाएगा। कहानी समझ रहे हो बेटे? तो देखो आपके दो प्रोडक्ट आपको बनते हुए नजर आ रहे हैं। अच्छा दोनों डिफरेंट हैं, कैसे डिफरेंट है दोनों कि एक, एक जो आपका ब्रोमीन लगा है ये कार्बन ट्वेल्व पे लगा है, और एक जो ब्रोमीन ये आपका सी ट्वेल्व है बेटे, और जो दूसरा लगा है बेटा कार्बन फोर्टीन पे लगा है। तो आपको दो प्रोडक्ट इस तरह से मिल जाएंगे यहाँ पर। कहानी क्लियर है बेटे? चलिए अब तो बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन समझ रहे हो, सुन लो पहले ध्यान से क्या करना है बेटा। आप सबसे पहले फ्री रेडिकल बनाना, उसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सारे बना लेना, उसके बाद ब्रोमीन रेडिकल को अटैक कराना, आप कभी मिस्टेक नहीं करोगे। सिंपल तरीका बेटा यही होगा, सिंपल तरीका यही होगा। अगला क्वेश्चन देखो आप फटाफट, है ना। तो देखो ये पॉज कर लो और आप ट्राई करो और मैं इसको सॉल्व करके दिखाता हूं फिर आपको। देखो इसमें क्या है, क्वेश्चन पढ़ो ध्यान से बेटे, है ना, और खुद ट्राई करो। अब देखो यहां पर आपको इंक्लूडिंग स्टीरियोआइसोमर्स, टोटल प्रोडक्ट्स बताने हैं, ऑल पॉसिबल प्रोडक्ट्स बताने हैं including stereoisomers. Find all possible products including stereoisomers. बात समझ रहे हो? तो सबसे पहले तो बताओ बेटा इसमें एलाइलिक हाइड्रोजन कहां कहां पे है। क्या बेटा इसको हम सी एच टू एच लिख लें, जरा देखिएगा ध्यान से, इसको हम सी एच टू एच लिख लें इस तरह से, है ना। अच्छा पहले तो एक सेकंड रुको, पहले एक काम करो आप, छोड़ो बेटा एक चीज बताओ, एलाइलिक हाइड्रोजन इधर भी है, देखो हाइड्रोजन यहाँ पर होगा हाइड्रोजन और सिंगल डबल, और देखो यहाँ पर इसका हाइड्रोजन निकालोगे तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल जाएगा, इधर से भी हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल जाएगा। बट बेटा चलो अच्छा लिखे थे एक बार, सी एच टू एच कर दिया इसको, इसको सी एच टू एच कर दिया, both are allylic, both are allylic, लेकिन दोनों सिमेट्रिकल है, एक ही जैसे हैं, चाहे आप इधर की बात करो चाहे आप इधर करो, देखो सिमेट्री की नहीं है तो आप किसी एक की बात कर लो। तो चलो हम इसकी बात कर लेते हैं, किसी एक की बात कर लो, तो कोई एक फ्री रेडिकल चलो बना लिया जाए, चलो बनाते हैं, बनाया जाए, शुरू करते हैं। तो एक फ्री रेडिकल बनाओगे तो क्या बनेगा जरा देखिए बेटा, C H three C H double bond C H, और बेटा यहाँ पर C H two free radical आपका ये बन गया। कहानी समझ रहे हो बेटा? अब एक एक करके चुन चुन के बहुत बढ़िया तरीके से कैसे कैसे क्या क्या क्वेश्चंस हो सकते हैं बेटा, बढ़िया तरीके से समझ लो। क्या बेटा इसका रेजोनेंस हो सकता है? यस बिल्कुल हो सकता है। देखो अभी बताता हूं मैं। तो ये देखो इसको बोलो वन, इसको बोलो टू, इसको थ्री। मैंने आपको जियो सिम बहुत अच्छे से बता रखा है कि कैसे आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तुरंत सेकंड्स में बनाओगे बेटे। तो बताओ बेटा फ्री रेडिकल बताओ पहले, सबसे पहले आप स्केलेटन बना लो। तो सी एच थ्री, जो तरीका मैं आपको बता रहा हूं आप फॉलो करो बेटे, कभी भी कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी लाइफ में। अब बताओ बताओ ये वन से थ्री में चला जाएगा रेडिकल, अब ये रेडिकल यहां चला गया, अब डबल बॉन्ड टू थ्री से टू वन में ये आ गया। अब बताओ बेटा दोनों प्रोडक्ट डिफरेंट मिले कि नहीं मिले? अब इसके बाद ये जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं इनमें आप ब्रोमीन रेडिकल का अटैक कराएं, इनमें आप ब्रोमीन रेडिकल का अटैक कराएं बेटे, बात समझ रहे हो? और उसके बाद फिर, फिर अभी देखते हैं देखो क्या होगा। क्वेश्चंस पे आप जरा गौर फरमाइएगा और देखिएगा तो बेटा क्या ये बना सी एच थ्री, क्या ये बना सी? जरा ध्यान से और बढ़िया तरीके से सी और यहाँ पर एच है, एच को मैं ऐसे बाहर कर लूँ और यहाँ पर डबल बॉन्ड है देखो बेटा, फिर सी है, फिर यहाँ पर एच है और यहाँ पर देखो C H two B R बन जाएगा बेटे। बोलो ये बन गया कि नहीं बन गया? अगर हम इसकी बात करें तो देखो यहाँ पर क्या होगा बेटा, सी एच थ्री, अब ये बी आर इस वाले पे अटैक करेगा, ध्यान से देखना और गौर फरमाइएगा, सी एच थ्री सी इसके एच को मैं अगर ऐसे लिख लूँ तो बेटा देखो यहाँ पर एक बी आर लग गया, लग गया कि नहीं लग गया, और यहाँ पर C H double bond C H और यहाँ पर देखो सी एच टू, कुछ इस तरह से। तो वैसे तो हमें दो प्रोडक्ट नजर आ रहे हैं भाई, दो रिलेटेड स्ट्रक्चर्स बने, दो प्रोडक्ट नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो बेटा, स्टीरियो का मतलब geometrical as well as optical, geometrical plus optical isomerism दोनों चेक करने हैं आपको। जरा देखो अगर आप ध्यान से बेटा, तो आपको यहाँ पर कहीं पर भी कायरल सेंटर नजर नहीं आ रहा होगा, एक ऐसा कार्बन आपको नजर नहीं आ रहा होगा जहां पर चारों वैलेंसी डिफरेंट हो। इस पर देखो तीन हाइड्रोजन सेम है, इस पर देखो बेटा डबल बॉन्ड का मतलब दो कार्बन सेम है, राइट बेटे। यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप देखो दो हाइड्रोजन सेम है तो यहाँ पर नहीं, बट अगर आप इसको देखो तो बेटा यहाँ पर ये जीआई शो कर रहा है, देखो इधर वाले ग्रुप सी एच थ्री और एच अलग हैं और इधर C H two B R ये, तो इस कार्बन पे अलग ग्रुप लगे, इस कार्बन पे अलग ग्रुप लगे हैं, बीच में डबल बॉन्ड है, तो जीआई शो करेगा। और अगर ये जीआई शो करेगा बेटा तो यहाँ पर जीआई में है ना, तो ये जीआई शो करेगा, पहले तो लिख लेते हैं। अच्छा बेटा क्या ये जीआई शो करेगा, यहाँ से समझते जाना बेटा, नहीं दोनों सेम हो गए, इधर तो एच और दो ग्रुप डिफरेंट, बट इधर तो अगर ये पर्टिकुलर डबल बॉन्डेड कार्बन पे दोनों ग्रुप सेम हो जाता तो जीआई शो नहीं करेगा, तो जीआई तो शो नहीं करेगा बेटा। बट ये देखो कायरल सेंटर हो गया बेटा, इसका मतलब ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म तो जरूर शो करेगा, कायरल सेंटर है तो बेटा बताओ कायरल सेंटर है तो इसका आर एंड एस बनेगा, आर एंड एस बनेगा। और अगर ये वाला पार्ट है तो यहाँ पर इसका ई एंड जेड बनेगा, मतलब यहाँ पर दो बनेंगे, जैसे सी और ट्रांस बनता है वैसे यहाँ पर ई एंड जेड बनेगा। तो मैं तो बताओ यहाँ पर दो जी आई मिलेंगे, एक ई और एक जेड मिलेगा, एक आर एक और एस मिलेगा, दो मिलेंगे। सो टोटल प्रोडक्ट्स जो आपको मिलेंगे, टोटल प्रोडक्ट्स जो मिलेंगे आपको, समझ रहे हो बेटे बात को, वो कितने मिलेंगे, two plus two equals to four, including stereo isomers. कहानी बहुत गर्दा क्वेश्चन कराऊंगा बेटे, आपका दिल खुश हो जाएगा एकदम, मजा आ जाएगी आपको। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगर हम इसकी बात करें, आप इसकी बात करें तो बेटा देखो सिमेट्रिकल है, इधर यहाँ पर भी हाइड्रोजन होगा, यहाँ पर भी हाइड्रोजन होगा, सिमेट्रिकल है किसी एक को। तो चलो क्या इस वाले को ले लें, चलो इस वाले को ले लेते हैं। और जब हम इस वाले को लेंगे तो हम क्या करेंगे बेटे, देखो जरा ध्यान से, जो हमने इस वाले को लिया है ना कुछ इस तरह से, तो अगर हमने इसको निकाला तो बेटा क्या यहाँ पर एक रेडिकल आ जाएगा, बोलो बेटा ऐसे कुछ इस तरह से। और इसको अगर हम वन टू थ्री कर दें तो क्या बेटा इसका दूसरा प्रोडक्ट क्या हो सकता है, जरा उसको भी देखें। स्केलेटन बनाया, डबल वन टू थ्री से यहाँ चला जाएगा, और ये बेटा ये दोनों तो सिमेट्रिकल हो गए, एकदम सेम हो गए, एकदम सेम होने जा रहे हैं, एकदम सेम, कोई डिफरेंस नहीं है, दो, दोनों एग्जैक्टली सेम है बेटे। तो अगर एग्जैक्टली सेम है तो कोई बात नहीं, किसी एक पर आप ब्रोमीन रेडिकल का अटैक करा दो, और जैसे आप इस पर ब्रोमीन रेडिकल का अटैक कराओगे तो जरा देखते हैं कि क्या होने वाला है। आप ना यहाँ पर लग गया ब्रोमीन देखो बेटे, और यहाँ पर ऑलरेडी एक हाइड्रोजन होगा, वैलेंसी चार होता है ना बेटे, ये बन गया आपका कायरल सेंटर। आपको पता है ना बेटा जो साइक्लोहेक्सीन होता है, ये यहाँ पर जो डबल बॉन्ड होता है उसकी वजह से कभी भी जी आई शो नहीं होता है, वो मैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में आपको बहुत डिटेल में बता चुका हूँ। अब देखो क्या करता क्वेश्चन जबरदस्त करने वाले। इसका मतलब यहाँ पर एक ही कायरल सेंटर है बेटे, इसका मतलब ये ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ऑप्टिकल आइसोमर्स तो एक आर होगा तो दूसरा एस होगा, तो इसका मतलब इसके पास टोटल कितने, दो। सो टोटल कितने प्रोडक्ट्स बनेंगे यहाँ पर, टू प्रोडक्ट्स बनेंगे इंक्लूडिंग स्टीरियो आइसोमर्स। जीआई नहीं होगा इसमें, जीआई नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा ये। अब आते हैं इस क्वेश्चन में, समझ रहे हो बेटे? तो इस तरह से एक एक करके चुन चुन के बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस मैं आपको आज कराने वाला हूं। चलिए पानी, चलिए देखिए अब इसकी बात करें बेटा, तो यहां पर तो बेंजीन है, बेंजीन के पास डबल बॉन्डेड कार्बन, बट यहां पर तो अल्का ये आपका आ, कोई हाइड्रोजन, आप चाहो तो चेक करो एक बार, जस्ट मिनट, इतना बोलने से अच्छा कि मैं एक बार आपको लिख के दिखाई दूं एक्चुअली में, सो that कि आपको किसी भी तरह का कोई कष्ट ना हो बेटे। देखो ये है और उसके बाद यहाँ पे कार्बन है, कोई हाइड्रोजन है ही नहीं इसके पास, नो हाइड्रोजन, तो इधर तो अलाइलिक या बेंजाइलिक की बात बनती ही नहीं है। और बेटा यहाँ पर अगर इसको देखो तो अगर इस हाइड्रोजन को अगर हम एक ऐसे करके इसको अगर हम टू कर दें यहाँ पर, तो देखो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, ये आपका अलाइलिक हाइड्रोजन इसके पास है, अलाइलिक हाइड्रोजन इसके पास है। तो यानी कि इसका मतलब बेटा ये वाला हाइड्रोजन यहाँ से निकाल लो, चलो निकाल लेते हैं, इसको पीएच ही रहने दें, तो P H C H double bond C H और C H two free radical हो गया बेटे। क्या इसका आर, आर एस बन सकता है? इस बिल्कुल बन सकता है। इसको वन बोलोगे, इसको टू बोलोगे, इसको थ्री बोलोगे। और सबसे पहले बेटा आप क्या बनाओ, स्केलेटन बनाओ। सबसे पहले आप क्या बनाओ, स्केलेटन बनाओ। उसका देखो रेडिकल आपका वन से थ्री में चला गया, डबल बॉन्ड टू थ्री से टू वन में चला गया, कुछ इस तरह से चला गया। देखिए जनाब, अब बताओ बेटा दो पॉसिबिलिटी बनी। अब आप यहाँ पर किसका अटैक कराओगे, बी आर का अटैक कराओगे। वाह भाई वाह, मजा आ रही बेटे। यहाँ पर आप बी आर रेडिकल का अटैक कराओगे। मतलब ये सिंपल तरीका है, बेस्ट तरीका है, कभी भी क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होंगे। अगर आपको इंक्लूडिंग स्टीरियो आइसोमर्स पूछा गया है तो आपको ये सारी चीज़ें बतानी है, बनानी है, है ना। और अगर आपको मेजर पूछा गया है तो भाई जो मोर स्टेबल फ्री रेडिकल होगा उसकी बात कर लो। जैसे कि इसमें मोर स्टेबल फ्री रेडिकल कौन सा वाला है, ये वाला है, तो ये वाला आपका क्या हो जाएगा, मेजर हो जाएगा, ये वाला माइनर हो जाएगा। बट अगर ऑल पॉसिबल पूछा गया है तो देखो स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल के बेसिस पे आप मेजर माइनर सब बता सकते हो, सब आपको पता है बेटे, है ना। क्योंकि इसलिए मैं वो वाली बात नहीं बोल रहा हूँ, बट यहाँ पर क्वेश्चन में इंटरेस्टिंग चीज मैं ये, मैंने ये डाला कि अगर इंक्लूडिंग स्टीरियो आइसोमर्स हो तो क्या करेंगे। तो इन दैट केस बेटा बताओ ये क्या बनाएगा, पी एच सी और एच ऐसे डबल बॉन्ड सी, और यहाँ पर एच लिख दिया, और यहाँ पर देखो C H two B R लिख दिया। अब शायद आप समझ रहे होगे, आप खुद सोचो कि क्या होने वाला है। पी एच और बेटा यहाँ पर सी और यहाँ पर एक बी आर लगा है, और इस पर देखो एक हाइड्रोजन बेटे यहाँ पर लगा हुआ है, और देखो यहाँ पर सी और यहाँ पर एच और डबल बॉन्ड सी, और देखो ये कुछ इस तरह से देखो अटैक करके हमने पूरा स्ट्रक्चर बना लिया। नाउ चेक करो क्या बेटा इस पर कहीं कायरल सेंटर है, नहीं है। बट अगर आप इसको बा, इसकी बात करो बेटा यहाँ पर तो देखो ये अलग और ये अलग डबल बॉन्डेड कार्बन से, तो इसका मतलब ये क्या शो करेगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। शो करेगा तो बेटा ई एंड जेड दो बन जाएंगे इसके, है ना। यहाँ पर ये कायरल सेंटर है, ये यहाँ पर जी आई शो नहीं करेगा क्योंकि एक पर्टिकुलर कार्बन पे दो सेम एटम आ जाएंगे तो शो नहीं करेगा, जी आई शो नहीं, बट ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। तो यहाँ पर ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा तो इसके आर एंड एस बनेंगे, दो यहाँ पर बन जाएंगे। तो इसके टोटल प्रोडक्ट्स बेटे कितने होंगे, टोटल प्रोडक्ट्स इसके फोर बनेंगे। टोटल प्रोडक्ट्स अभी और अच्छे क्वेश्चंस लेंगे जरा देखो तो, बट आप तरीका समझ गए हो कि नहीं बेटा, कैसे करना है कैसे नहीं करना है, आपको प्रॉपर तरीका समझ में आ रहा है कि नहीं, कैसे होना है कैसे नहीं होना है, तो ये आपको बात समझ में आ जाती है, ठीक है। इसका प्रॉपर सोल्यूशन भी मैंने यहाँ पर दे रखा है, आप देख सकते हो। चलिए अच्छा, ए आई बी एन तो मैं आपको बता चुका था ना बेटे पहले, एजोबिस आइसोबिटायरो नाइट्राइल है ना, ये आपका आइसोबिटायरो नाइट्राइल ग्रुप होता है, और चूंकि बीस है तो दो ग्रुप एक साथ लगा दो, और यहाँ पर ये एजो ग्रुप होता है, और यहाँ से इस तरह से आप इसको लिख सकते हो, है ना। ये क्या होता है बेटा, ये ये फ्री रेडिकल बनाता है, है ना, फ्री रेडिकल जनरेटर होता है या फ्री रेडिकल इनिशिएटर होता है। ये लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था। अभी ऐसा क्यों बोला हूँ, अब जरा देखो, अब जैसे कि देखो, अब कोई आपको, अब आपको कोई सपोज इस क्वेश्चन में आपको ये नहीं दिया है कि इंक्लूडिंग स्टीरियो है ना, कुछ नहीं, तो आप सिंपल रिएक्शन कराओ। सिंपल रिएक्शन कैसे कराओगे बेटा बताओ, तो देखो ये हाइड्रोजन, इसकी बात करो, देखो दोनों सेम है, दोनों सेम है। अगर ये एच ए है तो ये भी एच ए होगा, सिमेट्रिकल है, एकदम सिमेट्रिकल है। तो देखो, देखो क्या है, hydrogen single single P H, तो ये आपका क्या है, बेंजाइलिक हो गया। क्या हो गया, बेंजाइलिक हो गया। कुछ नहीं, एक को रिमूव करा दो यहां से, और बेटा यहां पर, यहां से ब्रोमीन का अटैक मार दो एक पर, तो देखो सीधे यहाँ, यहाँ पे ब्रोमीन लग जाएगा, प्रोडक्ट खत्म कहानी। अब जैसे इस केस में बात करें तो इसको आप सी एच टू और बेटा ऐसे बी आर लिख दो, खुद ट्राई करो एक बार। अब जरा देखो, सॉरी सी एच टू और एच लिख दो यहाँ पर, आप सी एच टू और क्या लिखो बेटे, एच लिखो। अब जरा बताओ बेटा, ये जो हाइड्रोजन है कौन सा हाइड्रोजन है, hydrogen single single double, sorry hydrogen single single P H, इसका मतलब ये भी बेंजाइलिक है, तो बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगा। इसका मतलब क्या होगा कि बेटा यहाँ पर फ्री रेडिकल होगा, ये रिमूव हो जाएगा और यहाँ पर ब्रोमीन रेडिकल अटैक मार देगा, C H two B R हो जाएगा। ये जरा देखिए, this is called one methyl naphthalene, है ना। तो पेरोक्साइड है, देखो nbs है, पेरोक्साइड है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, आप खुद देखते जाओ, यहाँ पर भी N B S C C L four होगा, अंडरस्टूड है बेटे। और ए आई बी एन आपका फ्री रेडिकल इनिशिएटर है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होगा, एलाइलिक या बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा। ये सारी चीजें कब कौन सी रिएक्शन कैसे हो सकती है, मैंने आपको लास्ट क्लास में एलाइलिक बेंजाइलिक के बारे में डिटेल में बताया था कि कब कैसे क्या आप कर सकते हो। चलिए, तो आपका ये क्वेश्चन भी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, फटाफट देखते चले जाएं बेटे, है ना, करते चले जाएं। देखो N B S C C L four peroxide, इसका मतलब क्या हुआ कि देखो पेरोक्साइड दिख रहा है, फ्री रेडिकल वाला हीट दिख रहा है, फ्री रेडिकल हीट दिख रहा है, फ्री रेडिकल, बात समझ रहे हो, इसका मतलब फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होना है, यानी कि बेंजाइलिक और एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन होना है। अब बताओ बेटा, ये इधर है, ये इधर है, अब आपको मेजर बना के दिखाना है। क्या बना के दिखाना है बेटे, मेजर बना के दिखाना है, है ना, माइनर की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग। तो मेजर क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, जरा ध्यान से देखें बेटे। अगर आप यहाँ पर देखो तो बेटा यहाँ पर भी तो सी एच थ्री है, तो इसको सी एच टू एच ऐसे लिख सकते हो, और यहाँ पर भी एक एच लगा हुआ है। अगर इसको देखो तो एच सिंगल सिंगल डबल, ये भी आपका एलाइलिक है, एच सिंगल सिंगल डबल, ये भी आपका एलाइलिक है। बट यहाँ पर इसको हटाओगे बेटे तो ये आपका, ये आपका क्या बनेगा, वन डिग्री बनेगा, वन डिग्री बनेगा। इसको हटाओगे तो यहाँ से आपका टू डिग्री बनेगा। तो बताओ कौन सा ज़्यादा स्टेबल है, टू डिग्री वाला स्टेबल है, तो इसलिए आप इसको ब्रेक करोगे और यहाँ पर आप ब्रोमीन रेडिकल का अटैक मारोगे तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा बेटा, है ना, मेजर बनाना है आपको जस्ट, ये देखो, और यहाँ पर आपका क्या लग जाएगा, B R. This will be your product, this will be product. Similarly बेटे बताओ, अगर हम इसकी बात करें यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर भी क्या है, जरा देखो ध्यान से, एकदम बहुत बढ़िया तरीके से, मस्त और ज़बरदस्त तरीके से बेटे बात करनी है। यहाँ पर आपका सी एच थ्री है तो सी एच थ्री तो सी एच टू एच कर लो, तो hydrogen single single single, no no, hydrogen single single single, no, ये है नहीं, ये तो अल्काइलिक हो गया, ये क्या हो गया, अल्काइलिक नहीं। चलो अब इसकी बात करें अगर इधर, तो अब इधर तो हो नहीं रहा, अब इसकी बात करें बेटा तो यहाँ पर देखो सी एच टू और एच, तो देखो hydrogen single single double, yes this is allylic not, तो यहाँ पर बेंजाइलिक नहीं है, कौन सा है, अलाइलिक है, तो इसका मतलब ये निकलेगा और बेटा यहाँ बी आर, समझ लो, समझ लो ध्यान से। हाँ एक चीज और जरा देखो बेटा, यहाँ पर भी तो एक हाइड्रोजन है, अरे वाह, तो देखो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, ये भी आपका एलाइलिक है, वेट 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 ध्यान से, ये भी आपका एलाइलिक है। नाउ ये आपका वन डिग्री वाला है, देखो एक ही कार्बन से, और ये वाला आपका देखो कितना इधर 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 थ्री डिग्री वाला है भाई, ये वाला आपका कौन सा है, थ्री डिग्री वाला है, थ्री डिग्री वाला है, तो ये ज़्यादा स्टेबल होगा, इसका मतलब ये निकलेगा बेटे यहाँ से, इसका मतलब ये निकलेगा, और जब ये निकलेगा यहाँ से तो बेटा बताओ ब्रोमीन यहाँ पर अटैक करेगा, तो ब्रोमीन जो होगा बेटे वो यहाँ पर अटैक कर जाएगा इस वाले पार्ट पे, और देखो क्या बन जाएगा, जरा ध्यान से गौर फरमाए जनाब। मजा आ रही है बेटे, समझ में आ रही है कहानी की नहीं, क्या समझ में आ रही है? तो यहाँ पर देखो पीएच होगा और यहाँ पर आपका बीआर लग जाएगा। चूंकि स्टीरियोकेमिस्ट्री नहीं पूछा गया इसलिए हम स्टीरियोकेमिस्ट्री की बात नहीं कर रहे हैं, तो सारे क्वेश्चन अलग अलग तरीके से हम लोग ध्यान से देखते चले जा रहे हैं। ये बहुत सिंपल है बेटे, देखो यहाँ पर भी फ्री रेडिकल, तो अब ये मैं बार बार नहीं बोलूँ ना, रिएजेंट देख के समझ जाओगे ना कि बेटा क्या अलाइलिक या बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगा कि नहीं होगा, है ना। हालांकि हम क्वेश्चन वही ले रहे हैं। तो यहाँ पर सी एच टू है और यहाँ पर एच है, तो देखो बेटा H single single double, yes allylic, allylic. तो ऑब्वियस सी बात है बेटा कि ये हटेगा और यहाँ ब्रोमीन लग जाएगा, मैं सीधे लगा दूं यहाँ पर, तो यहाँ पर ये सी एच टू हो जाएगा और यहाँ पर आपका बी आर लग जाएगा। चलिए ये ये क्वेश्चन भी निपट गया आपका मस्त तरीके से। देखिए अब ऐसे करके आप देखते चले जाएं फटाफट, सारी चीज़ें बहुत बढ़िया तगड़े से हम लोग करते चले जाएंगे, है ना। ये वाला हो गया ना, हाँ ये देखो सोल्यूशन के साथ ये आपका है क्वेश्चन, ये आपके सामने क्लियर हो गया बेटे ये। अब आगे बढ़ते हैं और यस ये क्वेश्चन देखिए, मस्त क्वेश्चन, जरा देखिए जबरदस्त क्वेश्चन आपके सामने है ना। Find total number of products including stereoisomers, peroxide भी है इसके पास, इसका मतलब क्या। अब देखो बेटा यहां पर कहां कहां पर, देखो एक तो पहचानने का तरीका यह था कि आप फ्री रेडिकल बनाओ और रेजोनेंस में आ जाए, तो वहां पर जो हाइड्रोजन होगा आपका एलाइलिक होगा, अगर आ, है ना डबल बॉन्ड लगा हुआ है तो। जैसे कि यहां पर एक बन सकता है कि नहीं बन सकता, देखो free radical single double resonance, देखो ऐसे जोड़ के देख लो आप हाइड्रोजन को, देखो तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल ऐसे, या फिर यहाँ पर देखो एक हाइड्रोजन, इस कार्बन पे भी तो हाइड्रोजन लगा होगा ना बेटे, तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, ये भी, यानी यहाँ पर एक फ्री रेडिकल बन सकता है, और जरा देखो यहाँ पर भी तो बेटा कार्बन है और हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, यानी कि यहाँ पर भी एक फ्री रेडिकल बन सकता है। यानी, यानी कि अब इसके स्ट्रक्चर बेटा बना के देख लिया जाए, है ना, स्ट्रक्चर इसके एक एक करके बना के, बात समझ रहे हो ना, तरीका है और बहुत जबरदस्त बहुत बढ़िया वाला क्वेश्चन है, देखना कितनी मजा आएगी इसको सॉल्व करने में, है ना। आप एक बार ट्राई भी करो, है ना, एक बार ट्राई करो। आप क्या करो बेटा, इसका फ्री रेडिकल बनाओ, फिर इसका रेजोनेटिव स्ट्रक्चर बना लो, फिर इसका बनाओ, फिर इसका आरएस बनाओ, फिर इसका फ्री रेडिकल वाला कंपाउंड लो और फिर आरएस बनाओ, उसके बाद फिर देखो कि कहां पर ज्योमेट्रिकल हो सकता है, कहां पर ऑप्टिकल हो सकता है, टोटल काउंट करके बताओ मुझे कितना हो सकता है, ठीक है। चलिए तो आप शुरू करते हैं बेटे, इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो इसको कुछ इस तरह से बना लिया जाए, आ, इसको नेक्स्ट पेज में ही ले लेते हैं। चलिए यहाँ पे कुछ इस तरह से। तो देखो अगर मैं सबसे पहले बेटा, अगर मैं इस वाले फ्री रेडिकल को बनाऊं, इस वाले को, है ना, इस वाले को मैं लेने जा रहा हूं, ठीक है, इस वाले को कलर चेंज कर लेते हैं, इस वाले को लेने जा रहा हूं, ठीक है, इस वाले को जरा देखिए। तो अब जरा गौर फरमाइएगा बेटे, देखिए मैंने ये लिया, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ पर कुछ सीधे ऐसे लिख दो बेटे, ऐसे देखो ये वाला हो गया, देखो यस हो गया। अच्छा बेटा दूसरा कौन सा हो सकता है, चलो इसका आरएस बना लो सबसे पहले, फिर एक एक करके लेते हैं। इसका आरएस अगर हम बना लें तो इसका आरएस क्या बनेगा, उसके बाद एक साथ काउंट करेंगे। तो देखो वन टू थ्री, इसको आप वन बोलोगे, इसको टू बोलोगे, इसको थ्री बोलोगे, वन टू थ्री, तो ये कहाँ आ जाएगा बेटा बताओ, डबल वन टू थ्री से टू वन में चला जाएगा। देखो ये यहाँ हो गया और ये वन से थ्री में फिर रेडिकल ये आ जाएगा, ये आ गया पहला। चलो ठीक है, अब दूसरा बनाए, अब यहाँ पे बनाया था, एक यहाँ बना लेते हैं, सारे अलग होने। और ये भी देख लेना बेटा कि कोई आइडेंटिकल तो नहीं बन रहा है, अगर कोई आइडेंटिकल आरएस बन रहा है तो उसको काउंट मत कर लेना। एक ये ले लिया, अब यहाँ पर ये ले लिया, अब इसका बनाया हमने आरएस। तो जब हमने इसका आरएस बनाया बेटे, तो जरा गौर फरमाइएगा जनाब, जरा गौर फरमाइएगा, देखिए क्या होगा इसमें। आ, ये डबल बॉन्ड मैंने यहाँ पर क्यों बना दिया। चलिए अब देखें अगर आप इसको ध्यान से, तो बेटा बताओ इसको अगर हम वन बोलें, इसको हम टू बोलें, इसको थ्री बोलें, तो रेडिकल वन से थ्री में आ जाएगा, डबल बॉन्ड टू थ्री से टू वन में चला जाएगा। भाई साहब आपको नहीं लगता कि आइडेंटिकल है, बोथ आर आइडेंटिकल? कैसे? Free radical single C H three double bond, free radical single C H three double bond, symmetrical हो गया भाई, आइडेंटिकल हो गया। तो इसमें से हम मतलब एक ही कंपाउंड को कंसीडर करेंगे क्योंकि दोनों के दोनों क्या हो गए, आइडेंटिकल हो गए, है ना। तो हम एक ही कंपाउंड को इसमें कंसीडर करेंगे। जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये दोनों तो देखो डिफरेंट है, इसको भी लेके हम आगे बढ़ जाएंगे, हम बेटा इसको भी लेके आगे बढ़ जाएंगे, इनमें से हम किसी एक को लेके आगे बढ़ेंगे और एक को नहीं लेंगे क्योंकि दोनों आइडेंटिकल हो गए। चलिए अब तीसरा जो बन जा रहा है वो क्या होगा जरा देखो, तीसरी वाली बात अगर हम कर लें तो क्या बेटा यहाँ वाला बना ले, देखो ये वाला ऐसे ऐसे, ठीक है, है ना, यहाँ पर हाइड्रोजन था ना, वो वाला निकाल लिया। चलिए अब इसका जो आर एस बनेगा बेटे, क्या वन टू थ्री फिर से कर दे, one two three, one two three बहुत इंपॉर्टेंट है, one two three, one two three. तो बेटा बताओ वन से ये यहाँ चला जाएगा, ये फ्री रेडिकल, वाह क्या बात है जनाब। टू थ्री से टू वन में आ जाएगा, देखिए ये आ गया, वाह गजब। तो क्या ये दोनों अलग अलग? यस बिल्कुल अलग है भाई, एकदम अलग है। फ्री रेडिकल एक बार यहाँ पर, फ्री रेडिकल एक बार सी एच थ्री के पास है, तो यानी यहाँ से भी आगे जाएंगे, यहाँ से भी आगे जाएंगे, यहाँ से भी आगे। अब हमें इन सब में किसका अटैक कराना है? ब्रोमीन रेडिकल का, ब्रोमीन रेडिकल का अटैक कराना है। कहानी समझ रहे हो कितना मस्त क्वेश्चन है, जबरदस्त। ये है nbs बेटे, ये है nbs का कांड, समझ रहे हो, ये nbs का कांड है। चलिए तो भैया अब बनाते जाते हैं बढ़िया तरीके से और आगे बात की जाए। अब देखिए जनाब ध्यान से गौर फरमाइएगा। चलिए तो बी आर को कहाँ लगाना है? यहाँ पे लगाना है। देखो अब पूरा बी आर को यहाँ पे लगाना है। चलो एक बार ऐसे एरो बना दो तो थोड़ा आपको अच्छा लगेगा, देखने में मजा आएगी आपको। यहाँ लगाना है, यस ये गया देखो खटाक से, इसको छोड़ दो। यहाँ लगाना है, देखो ये गया खटाक से। यहाँ लगाना है, देखो ये गया खटाक से, यहाँ पर, वाह भाई वाह। चलिए अब लगा लेते हैं बी आर। अच्छा बेटा यहाँ पर एक चीज़ है, जो डबल बॉन्ड इसके अंदर है इसकी वजह से तो जी आई होगा नहीं, क्योंकि डबल बॉन्ड की वजह से साइक्लोहेक्सेन है ना, ज्योमेट्रिकल ने बताया हुआ है, उसकी वजह से जी आई शो नहीं करेगा ये। तो यहाँ पर इसको हम ऐसे लिखें तो यहाँ पर ये C H, C H three है बेटा, एक एच निकल जाएगा तो क्या C H two B R बना देगा, C H two B R. चलो अब बना लेते हैं सारे के सारे, है ना। दूसरा चलिए अब अटैक कराएं जनाब यहाँ पर, तो क्या यहाँ पर बी आर लग जाएगा? अच्छा बेटा वैलेंसी तो कार्बन का चार होता है, एक बी आर, तो इसका मतलब इसके पास एक हाइड्रोजन भी होगा यहाँ, यस है। यहाँ से आते हैं तो अगर हम यहाँ से नीचे आएँ और कुछ इस तरह का बनाएं कंपाउंड, ये और ये, यहाँ पर अटैक कराएं तो यहाँ पर बी आर और एक चौथा हाइड्रोजन यहाँ पर होगा। चलिए इसको छोड़ दो। अब इसका वाला अगर हम बनाएं तो बेटे क्या बनेगा जरा देखिएगा और गौर फरमाइएगा। ये है और यहाँ पर लग गया बी आर, इसके पास भी एक हाइड्रोजन होगा, यस बिल्कुल होगा जनाब। इसकी बात करें अगर हम, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर एक बी आर लग जाएगा और ये आपका सी एच थ्री है, राइट। चलिए यहाँ पर अगर आप देखो तो कार्बन है और बेटा इसके पास दो हाइड्रोजन है, तो ये जो डबल बॉन्ड है क्या इसकी वजह से जी आई होगा? नहीं, सेम आ गए, ठीक है। रिंग वाले की वजह से तो जी आई होगा ही नहीं होगा। अब यहाँ पर बेटा कोई कायरल सेंटर है क्या? नहीं है, दोनों हाइड्रोजन सेम है और यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो। इसका मतलब इसका सिर्फ एक ही प्रोडक्ट होगा, ना तो यहाँ पर जी आई होगा और ना यहाँ पर ओ आई होगा, सिर्फ और सिर्फ यही एक प्रोडक्ट जो बना है सिर्फ ये रहेगा, एक ये हो गया। चलिए जी आई तो कहीं है नहीं इसमें। अब बात करते हैं तो देखो कायरल सेंटर, तो एक आर बनेगा एक एस बनेगा, तो इसके दो हो जाएंगे।
यहाँ पर बेटा देखो ये भी एक कायरल सेंटर, ये अलग, ये अलग, इधर अलग, ये इधर अलग, इसके भी दो हो जाएंगे। वाह भाई वाह, ये तो मज़ेदार चीज़ हो गई भाई, है ना। और देखो इसका भी ये देखो बेटा ये कायरल सेंटर है, ये अलग, ये अलग, इधर अलग, इधर अलग, है ना। तो बेटा और कहीं कायरल सेंटर है नहीं, यू कैन चेक, है ना। तो यहाँ पर भी दो बन जाएंगे बेटे। इसका ये भी देखो कायरल सेंटर बन जा रहा है, एक ये अलग, ये अलग, ये अलग, तो इसके भी दो बन जाएंगे। सो अगर हम टोटल काउंट कर लें जनाब, टोटल काउंट कर लें टोटल पॉसिबल प्रोडक्ट्स, तो कितने हो जाएंगे, one plus two plus two plus two plus two, चार बार, तो ये आठ और एक नौ, nine. So total possible products is nine. This is the answer. आनंद आया, मजा आया कि नहीं आया बेटे? देखो तो ऐसे क्वेश्चंस पूछे, देखो इंटीजर टाइप के कितने बढ़िया क्वेश्चन बन सकते हैं कि नहीं बन सकते बेटा बताओ। दिल खुश होना चाहिए आपका। तगड़े तगड़े क्वेश्चंस लेके आया हूं मैं, बढ़िया बढ़िया। ये देखो आपके सामने पूरा प्रॉपर सोल्यूशन है। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। चलो पॉज करो और ट्राई करो। आपको बताना है find total number of products including stereoisomers. Total बनाते हैं, टोटल बताने हैं इंक्लूडिंग स्टीरियोआइसोमर्स। चलिए कहां कहां पे हो सकता है बेटा, अब डायरेक्ट बात कर लें। यहां पे हो सकता है, देखो देखो यहां पर हो सकता है, देखो हाइड्रोजन होगा, हाइड्रोजन हटाओगे तो फिर radical single double, allylic hydrogen ये सारे के सारे हैं ये वाले, लेकिन सब सिमेट्रिकल है, सारे के सारे सिमेट्रिकल है। पॉज करके आप ट्राई कर लो, मैं सॉल्व कर रहा हूं। यानी कोई एक लेना पड़ेगा क्योंकि सब कुछ एकदम एक ही जैसे है, ये वाला भी वैसे, ये भी वैसे, ये भी वैसे, ये वैसे, तो कोई एक लेके हम आगे बढ़ेंगे। तो कोई एक ले लेते हैं और इसका सोल्यूशन बनाते हैं यहाँ पे। तो जरा देखिए जनाब, गौर फरमाइए आप, ये लीजिए, और एक फ्री रेडिकल चलो मैंने ये वाला बना लिया। अब इसका आर एस भी बना लेते हैं, तो इसको वन बोलेंगे, इसको टू बोलेंगे, इसको थ्री बोलेंगे। तो इसका जो आर एस बनेगा वो क्या बनेगा जनाब? आपकी जीओसी बहुत तगड़ी होनी चाहिए बेटा। जीओसी और आइसोमेरिज्म organic chemistry के लिए बेटा जीओसी और आइसोमेरिज्म बहुत तगड़ा होना चाहिए, और बीओसी तो उसके पहले जो है वो तो आना ही चाहिए, उसके तभी आपको जीओसी आएगा, है ना। तो अब डबल वन टू थ्री से टू वन में चला जाएगा, यहाँ चला जाएगा, और फिर रेडिकल वन से थ्री में आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ गया, यहाँ आ गया। अब कहानी समझो कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं ना। अब क्या होगा बेटा कि अब आप अगर नीचे आओगे, अब आप नीचे आओगे अगर ऐसे, तो क्या होगा जनाब, यहाँ पर ब्रोमीन का अटैक करा लीजिए आप। चलो एक बार बना लें फटाफट, थोड़ा सा छोटा बना लें तो कोई दिक्कत तो नहीं बेटे आपको? अगर आप थोड़ा छोटा सा बना दें तो आपको कोई कष्ट तो नहीं होगा इसमें? नहीं होगा, बहुत अच्छी बात है। ब्रोमीन यहाँ अटैक करेगा तो बेटा यहाँ पर लग जाएगा आपका बी आर, और यहाँ पर है देखो एक हाइड्रोजन। अब यहाँ पर फ्री रेडिकल था तो यहाँ पर लग जाएगा बी आर, राइट बेटे, और यहाँ पर हो जाएगा एक हाइड्रोजन। वाह भाई वाह, ये तो बड़ी गजब बात हो जाती है, ये तो बड़ी गजब बात हो जाती है। डबल बॉन्ड की वजह से होगा नहीं। और ये है आपका कायरल सेंटर, कैसे ये अलग, ये अलग, इधर अलग, इधर अलग, ये भी आपका कायरल सेंटर है जनाब, ये वाला भी कायरल सेंटर, ये अलग, ये अलग, इधर अलग, कैसे अलग? क्योंकि देखो इधर ये रिंग है और इधर डबल बॉन्ड वाली रिंग है, तो अलग हो गया। इसका मतलब इसके भी चारों वैलेंसी कार्बन के अलग हैं, इसकी भी, तो इसका मतलब इसका आर एंड एस दो बन जाएंगे, इसके आर एंड एस दो बन जाएंगे। सो टोटल प्रोडक्ट्स कितने हो जाएंगे बेटे?
टोटल प्रोडक्ट्स कितने हो जाएंगे बेटे, two plus two is equals to four, two plus two. और गर्दा गर्दा क्वेश्चंस देंगे हम आपको अभी, आप टेंशन बिल्कुल ना लें, मस्त और ज़बरदस्त तरीके से। तो ये रहा उसका सोल्यूशन, बता दिया मैंने आपको। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो बहुत सिंपल, इसको ऐसे ही निपटा देते हैं। कैसे देखो बेटा, यहाँ पर इसको अगर हम ऐसे लिख दें, इसको हम सी एच कर दें अगर, राइट बेटे, तो बताओ बेटा, नहीं ये तो सही नहीं लग रहा है, थोड़ा सा हमको अलग से लिखना चाहिए, है ना, थोड़ा सा हमको अलग से लिखना चाहिए, ये गलत बात है, ये गलत बात है, ऐसे नहीं करते हैं बेटे, है ना, ये तो बहुत गलत बात हो गई। चलिए ये हो गया। तो बेटा हाइड्रोजन सिंगल सिंगल पीएच, अरे भाई साहब ये तो बेंजाइलिक है, ये तो बेंजाइलिक है भाई, बेंजाइलिक। तो ये निकलेगा और यहाँ बी आर आ जाएगा। तो देखो ये कुछ इस तरह का कांड करेगा क्या, ये देखिए आप, ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, और यहाँ पर सी, यहाँ पर देखो यहाँ पर एक हाइड्रोजन, ये तो निकल गया बेटा एच, और यहाँ पर लग जाएगा एक बी आर और ये सी एच थ्री। जनाब this is a chiral centre, तो एक आर होगा और एक एस होगा, तो नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स कितने होंगे, total two. Number of products कितने होंगे, टोटल टू। चलिए तो आपको ये बात भी समझ में आ गई बहुत तगड़े से, तो बड़ी अच्छी बात हो जा रही है। लेकिन चलिए अब इसकी बात करते हैं। Find total number of products including stereoisomers, including stereoisomers. और थोड़ा सा रिएजेंट पे भी ध्यान देते जाएं कि भैया है ना, हाँ, कि एलाइलिक और बेंजाइलिक हो सकता है भी कि नहीं हो सकता है। ऐसा नहीं कि बस अच्छा सर ने अब देखते ही हमसे एलाइलिक बेंजाइलिक शुरू, है ना, nbs दिखा नहीं कि एलाइलिक बेंजाइलिक शुरू। अरे भाई जो सारी कंडीशंस बताई थी, है ना, वो हो रही तभी एलाइलिक बेंजाइलिक करना, क्योंकि अभी आगे नेक्स्ट लेक्चर में जो पार्ट थ्री इसका आएगा वहां पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन भी होगा, वहां पर उसका कैटलिस्ट का वर्किंग भी होगा, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का भी काम होगा, और भी ढेर सारे काम होंगे। बात समझ रहे हो। आज तो हम लोग यहाँ पर चूंकि लास्ट क्लास में, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने एलाइलिक बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन कंप्लीट किया था, इसलिए उसी पर बेस्ड क्वेश्चन मैं आपको कर रहा हूँ। अच्छा अच्छी बताओ बेटा, यहाँ पर फ्री रेडिकल बन सकता है, यहाँ पे बन सकता है, यहाँ पे बन सकता है, यहाँ पे बन सकता है। हाइड्रोजन निकालोगे तो हाइड्रोजन सिंगल हाइड्रोजन यहाँ पे लगेगा, देखो एक दिखा देता हूँ, हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, है ना। तो ऐसे करके बेटा ये सारे के सारे हाइड्रोजन आपके कौन से होंगे, अलाइलिक होंगे। बट ये भी सिमेट्रिकल है तो किसी एक को चुनना होगा, तो हमने किसी एक को चुन लिया, सब, सब एक जैसे हैं बिल्कुल, है ना, तो किसी एक को चुन लेते हैं। अब किसी एक को चुनने के बाद क्या हम कुछ ऐसे काम कर सकते हैं क्या, ये लीजिए, ये क्या इसका आर एस बना सकते हैं क्या? अरे बिल्कुल बना सकते हैं, कैसे नहीं बना सकते, कोई रोक ही नहीं सकता हमको, एंड आपको भी। ये देखिए इसका आर एस बनाए तो ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, तो भैया डबल बॉन्ड टू थ्री से टू वन में आ जाएगा। ये देखिए आ गया यहाँ पर, है ना, ये डबल बॉन्ड यहाँ से हटाएं आप, ये फ्री रेडिकल यहाँ से हटाएं आप, ठीक है, और फ्री रेडिकल वन से थ्री में आ जाएगा, यहाँ, है ना, वन टू थ्री यहाँ आ जाएगा जनाब, यहाँ आ जाएगा। ये लीजिए जनाब, बात समझ में। अब आप क्या करेंगे, बी आर का अटैक कराएंगे। अब आप क्या करेंगे, बी आर का अटैक कराएंगे, यहाँ पर बी आर जाएगा, यहाँ पर बी आर जाएगा, इस ई स्टाइल से यहाँ पर डाल दो ऐसे। और चलिए पहले प्रोडक्ट बना के चेक कर लेते हैं बेटे।
कि कितने प्रोडक्ट हमको मिलने वाले हैं, है ना। पहले मैं एक बार ऐसे रफ बना लूँ, मतलब रफ नहीं है, फेयर है ये। क्या सर, क्या करते हैं जनाब आप। चलिए, तो यहाँ पे अटैक मारा तो ये बी आर आ गया बेटे, और इसके पास एक हाइड्रोजन भी तो है ना, उसको मत बोलें, एक नहीं हाइड्रोजन कहाँ है, मतलब कुछ भी पांच बैलेंस ही कर देंगे आप, मतलब ऐसे ऐसे काम नहीं चलेगा। एक दो तीन चार, वैसे यहाँ पर फिर रेडिकल था इस जगह पे, यहाँ पे ब्रोमीन आया, यस अभी तीन हो रहा है तो एक हाइड्रोजन यहाँ पर होगा। ओहो गजब है भाई, तो बड़ी गजब बात हो जाती है भाई। अब ये देखो क्या बेटा, ये डबल, अब ये साइक्लिक में तो है नहीं, जरा इस डबल बॉन्ड पे भी नज़र डाल लो आप एक बार, इधर दोनों सेम हो जा रहे हैं तो जीआई तो शो नहीं करेगा। इस डबल बॉन्ड पे भी आप एक बार नज़र डाल लें, इस डबल बॉन्ड पर भी एक बार आप नज़र डाल लें और ध्यान से देखें बेटे, है ना, क्योंकि देखो कोई भी चीज़ बेटा मिस नहीं होनी चाहिए, बात समझ रहे हो, कोई भी चीज़ मिस होनी चाहिए नहीं एक्चुअली में। ओके गुड, तो ये बात यहाँ पर आ जाती है। अब यहाँ पर अगर बात करें बेटा तो ध्यान से देखना और गड़बड़ मत करना, बिल्कुल भी ध्यान से देखना और गड़बड़ मत करना बिल्कुल भी जनाब, बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, इस बात का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। तो जरा देखिए बेटे, तो यहाँ पर आपका तो जीआई नहीं हुआ, नहीं हुआ, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पर अगर आप देखें बेटा तो ये ग्रुप सेम है, ये ग्रुप सेम है, ओहो नॉट कायरल सेंटर, तो इसका मतलब यहाँ पर ओवाई तो नहीं होगा, बट यहाँ पर कायरल सेंटर तो है ना बेटे। देखो अगर आप बात करो यहाँ पर तो देखो यहाँ पर एक आपका ऑलरेडी ये सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ था, यहाँ पर इसको इस वाले को सी एच थ्री लिख दो यहाँ पे, देखो ये अलग, ये अलग, ये अलग, ये अलग, तो भैया यहाँ पर ओ वाई ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म तो होगा, क्या दो बन जाएंगे? चलिए दो बन गए, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म तो नहीं होगा। लेकिन आप गौर से देखें बेटा, अगर आप गौर फरमाएं तो गौर आपको ऐसे नहीं ऐसे फरमाना है। देखो यहाँ पर एक हाइड्रोजन और यहाँ पर एक सी एच थ्री ऐसे लिख सकते हो। इस डबल वन पे एक देखो ग्रुप इधर लगा हुआ है इसी के साथ, और देखो बेटा एक ग्रुप आपका ये लगा हुआ है, ये ग्रुप लगा हुआ है। बताओ बेटा यहाँ पर कार्बन है, बताओ बेटा ये ग्रुप अलग है ना और ये पूरा ग्रुप अलग है ना बेटे। देखो ये पूरा ग्रुप डबल बॉन्ड से जो अटैच्ड ग्रुप है उनको देखो, ये पूरा ग्रुप अलग है, ये पूरा ग्रुप अलग है। देखो ये जो यहाँ से निकल रहे हैं डबल बॉन्ड से, ये दोनों अलग, ये दोनों अलग। अरे भाई साहब तो जी आई शो कर देगा और जी आई शो करेगा तो ए एन जेड बनाएगा, मतलब इसके भी दो बन जाएंगे, तो इसके भी टोटल प्रोडक्ट्स जो आ जाएंगे वो दो आ जाएंगे। अरे कहानी समझ रहे हो क्या, है ना मस्त question. So two plus two is equals to four, two plus two equals to four. कहानी क्लियर है क्या बेटे, कहानी क्लियर है क्या बेटे, बताओ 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 जनाब बताओ। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन वर्क की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन वर्क की अगर हम बात करें बेटे तो बहुत सिंपल है भाई, इधर कहीं पर हमको नज़र नहीं आ रहा है। अगर हम इसकी बात कर लें यहाँ पर तो एक तो बनाना बनता है, तो इस, लेकिन बनाएंगे हम ई स्टाइल से। तो अगर हम यहाँ पर इसको सी एच टू कर दें और हम इसको एच कर दें, या फिर यहीं से अगर एक बार दिखाएं कुछ ऐसे, तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, यानी कि यहाँ पर जो हाइड्रोजन है दैट इज अलाइलिक हाइड्रोजन, तो सीधे मैं फ्री रेडिकल बना दूं इसका। देखो ये उसका C H double bond C H है ना, सी ओ और ये O C two H five है ना। अगर आप कोई स्टीरियो फिस्टीरियो chemistry की बात नहीं कर रहे हो तो आप डायरेक्ट आप यहाँ पर भी बी आर अटैक करा सकते हो, रेजोनेंस करा के भी करा सकते हो। तो यहाँ पर अगर आपने बी आर अटैक कराया तो एक प्रोडक्ट आपका ये बन जाएगा। तो डायरेक्टली ये C H double bond C H C O O C two H five, इसका आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना के भी एक प्रोडक्ट बना सकते हो, है ना। और ये जो प्रोडक्ट ये वाला जो बनता है बेटा, इसका हम रिफॉर्मिस्की रिएक्शन में यूज़ करते हैं। आगे आपको नेम रिएक्शन में पढ़ाया जाएगा रिफॉर्मिस्की रिएक्शन, उसमें हम इसका यूज करते हैं इस वाले प्रोडक्ट का। आप रेजोनेंस करा के यहाँ पर भी जा सकते हो और यहाँ पर जाने के बाद आप यहाँ पर भी बी आर लगा सकते हो, डबल बॉन्ड आपका इधर आ जाएगा, है ना, और मेजर माइनर वगैरह सारी बातें कर सकते हो, ठीक है। तो आपको पता है कैसे करना है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये आपका next question, it's it's a very good question, ध्यान से देखिएगा बेटे। अगर हम बात करें यहाँ पर इस हाइड्रोजन की और इस हाइड्रोजन की, तो hydrogen single single PH, hydrogen single single PH, ये भी एलाइलिक, ये भी एलाइलिक, टू इक्विवेलेंट nbs हमने लिया है। तो हम इसको बड़े ई स्टाइल से हमें काम करना होगा, जरा समझना बेटे इसको, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आप ट्राई करके, आप इसको पॉज करके ट्राई करो और मैं इसको बनाता हूँ, ठीक है। चलिए ये तो एक काम करते हैं बेटा, एक तो फ्री रेडिकल बना ही लेते हैं तुरंत, सिमेट्रिकल इसको ले लेते हैं। चलिए एक वन इक्विवेलेंट nbs डाल देते हैं, तो भैया बी आर रेडिकल है, ये यहाँ पे अटैक मार देगा। चलिए मार दिया इसने अटैक यहाँ पे, गौर फरमाइएगा जरा जनाब, ये अटैक इसने यहाँ पर मार दिया और ये बी आर आ गया। अब हमने इसमें डाला फिर से one equivalent NBS, one equivalent NBS हमने इसमें और डाला, तो अब ये भी एलाइलिक करेगा। अब अब सोचो बेटा, अभी तक क्या था कि ये दोनों हाइड्रोजन जो थे सिमेट्रिकल थे, सिमेट्रिकल थे, तो हमने किसी एक की बात की, बट जब आप एक इक्विवेलेंट डालोगे तो बेटा देखो ये कार्बन ये कार्बन अलग अलग हो गए। अब इसके पास भी हाइड्रोजन है बेटे और इसके पास भी हाइड्रोजन, हालांकि दो है, मैं एक सो कर रहा हूं, यहां पर भी हाइड्रोजन है बेटे, यहां पर भी हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब ये ये हाइड्रोजन, ये भी एलाइलिक, देखो ये भी बेंजाइलिक है, हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल। अब ये हाइड्रोजन अलग है क्योंकि यहां पर बीआर लगा है, ये हाइड्रोजन अलग है, अब ये सिमेट्रिकल नहीं रहा, तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल पीएच, तो ये भी आपका, ये भी, ये भी, अब इन दोनों में से nbs किसको रिमूव करेगा आप थोड़ा सा ये देखना है। तो क्या मैं दोनों, तो यहां पर भी फ्री रेडिकल बेटा इस जगह पे बन सकता है और इस जगह बन सकता है। एक काम करो बेटा, दोनों बनाओ, है ना, तो आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आएगी। फिर जो जो हमारे लिए काम करनी होगा उसको हम उड़ा देंगे, क्योंकि चीजों को हमें समझना बहुत तगड़े से है बेटे।
बढ़िया तरीके से समझना है, मस्त तरीके से एकदम। तो देखो यहाँ पर आपका एक बी आर लगा हुआ है और हमने क्या किया, एक बार यहाँ से निकाल लिया फ्री रेडिकल, रुको ये वाला निकाल लिया हमने, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया फ्री रेडिकल, ये वाला हाइड्रोजन निकाल लिया, है ना, क्योंकि देखो बेटा ये भी बेंजाइलिक, ये भी बेंजाइलिक है। अब किसी कोई एक तो भाई एक इक्विवेलेंट nbs है ना, तो या तो ये जाएगा या तो ये जाएगा। पहले में सिमेट्रिकल था, कोई एक निकाल दिया, कहानी समझ रहा हूं मैं क्या कहना चाहता हूं। अब इसके बाद ये सिमेट्रिकल नहीं रहा, तो बेटा अब, अब ये आप, अब आपको डिसाइड करना होगा ये कौन सा निकलेगा। तो आप डिसाइड करते हैं ना, रुको ना। अब यहां पर बी आर है और यहां पर रेडिकल है, ये रेडिकल, ये रेडिकल। एक चीज बताओ बेटे, फ्री रेडिकल का मतलब क्या, इलेक्ट्रॉनों की डिफिशियंसी। और बेटा ये जो बी आर है ये माइनस आई ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन्स को तरफ और खींचने लगेगा। तो वैसे ही इलेक्ट्रॉनों की कमी है और इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो बेटा ये वैसे भूखा था, और ये, और अगर इससे और खाना छीन लोगे तो, तो मर ही जाएगा, निपट ही जाएगा। सो यहां पर क्या, और वैसे भी आपको पता है कि जो फ्री रेडिकल्स होते हैं बेटा, minus M minus H minus I group, उनको डिस्टेबलाइज करते हैं। तो ये बेटा अनस्टेबल फ्री रेडिकल है, ये अनस्टेबल फ्री रेडिकल है, unstable due to, due to minus I, unstable. But यहां पर तो बी आर दूर है, डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, तो यहां तो बी आर एकदम चिपका हुआ था, तो बेटा यहां पर ज्यादा इफेक्ट डालेगा, यहां पे कम इफेक्ट डालेगा, तो relatively this will be more stable. ये भी 2 डिग्री, ये भी 2 डिग्री है, बट ब्रोमीन चूंकि इसके पास है तो ज्यादा डाल पाएगा आई इफेक्ट, क्योंकि डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, तो relatively, relatively this is more stable. तो भैया एक चीज बताओ, क्या इसको हम काट दे? ये देखिए काट दिया मैंने, और अब हम इस पर बी आर का अटैक यहाँ पर कराएंगे और देखिए हम प्रोडक्ट क्या बनाएंगे। मजा आई है ना, मस्त क्वेश्चन बेटे। ये लीजिए, ये लीजिए, और ये और ये, इसका मतलब एक बी आर आपका इधर आ जाएगा और एक बी आर आपका इधर आ जाएगा। Now this will be the product, this will be the product, है ना। तो यहाँ पर एक ऑप्शन में ये भी हो सकता है कि आप भाई ये भी तो बेंजाइलिक है ना, इसको हटा के यहाँ पे एक ब्रोमीन लगा दिया, तो एबीसीडी ऑप्शन में यहाँ पे हो सकता है दो ब्रोमीन लगा के आपको बोल दिया जाए, है ना। तो ध्यान रखना केयरफुल। तो किस तरह से बेटा कैसे क्या है, ये सारी तरीके मैंने आपको समझाए और आपके सामने रिजल्ट है, है ना। ये आपका कुछ इस तरह से है। अब एक क्वेश्चन और जबरदस्त वाला दे रहा हूँ, जरा ध्यान से देखिएगा, तगड़े से और बढ़िया से करना जरा, है ना। पॉज करो। अच्छा बेटा, जो यहाँ पर Z N H C L, Z N H G और एच सी एल है, ये क्या करता है बेटा, ये सी ओ ग्रुप को, है ना, अभी जैसे क्लीमेंसन रिडक्शन में यूज करते हैं, हालांकि इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसके लिमिटेशंस भी होते हैं, बट अभी इतना ही बताएंगे कि सी ओ ग्रुप को सी एच टू में कन्वर्ट कर देता है, सी ओ ग्रुप को। और ये एरोमेटिक हाइड्रोजन, जो हाइड्रोजन होते हैं ना बेटा, उनको निकाल के इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कराता है ये, जो A L C L three होता है। तो इसमें क्या होगा, थोड़ा एक बार आप ट्राई करो, उसके बाद फिर हम बात करते हैं बेटा, उसके बाद फिर हम बात करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी कहानी बताएंगे, फिर इसका हमने सोल्यूशन बना रखा है, हमको डायरेक्ट दिखाएंगे, ठीक है, सो दैट की टाइम बच जाएगा। बेटा एक चीज़ बताओ, अगर यहाँ पर देखें इसको, तो ये देखो यहाँ माइनस है, यहाँ पे प्लस, ऐसे ऐसे देख सकते हो, या फिर चूंकि A L C L three है तो बेटा A L C L three क्या करेगा, इस सी एल को निकाल लेगा, तो A L C L four minus बना देगा और यहाँ पे प्लस आ जाएगा, तो ये प्लस, तो ये सी एल यहाँ से निकलेगा, ये सी एल यहाँ से निकलेगा, यहाँ प्लस आएगा, यहाँ प्लस आएगा, बात समझ रहे हो। और यहाँ से एच प्लस निकलेगा, एच प्लस निकलेगा, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ माइनस आएगा, और ये ऐसे जाएंगे जुड़।
ये ऐसे जाएंगे जुड़। तो जब ये ऐसे जुड़ जाएंगे तो देखो क्या हुआ, देखो A L C L three Lewis acid होता है बेटे, खाली डब्बा होता है, तो इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए तो क्लोरीन ऐसे बाहर निकलेगा ना माइनस के फॉर्म में, तो यहाँ जाके ये क्या A L C L three convert हो जाएगा two, two, two molecules of A L C L four minus में। बात समझ रहे हो बेटे? और यहाँ पर प्लस आ जाएगा, प्लस और ये एच प्लस को खींच के यहाँ पर एक साइक्लाइजेशन हो जाएगा। तो साइक्लाइजेशन, ये फ्रीडल क्राफ्ट जो असाइलेशन, एक्चुअली में ये आपका एफ सी ए सी रिएक्शन है, F C A C Friedel Craft acylation reaction है ना, ये आपका रिएक्शन है एफ सी ए सी। चूंकि यहाँ पर बात कर रहे हैं तो सारी बातें कर लेते हैं। तो देखो ये आएगा और बेटा ये आएगा, और इसके बाद फिर यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ आएगा, डबल बॉन्ड ओ आएगा और ये इस तरह से जुड़ा हुआ होगा। सी एल तो आउट हो गया। अब जैसे आप इसमें जेड एन एच जी, तो यहाँ पर आपने क्या डाला था, A L C L three डाला। अब जैसे आप यहाँ पर Z N H G H C L डालोगे बेटे, तो क्या इस सी ओ को सी एच टू में कन्वर्ट कर देगा? इसका मतलब सिंपल सा कंपाउंड आपका क्या ये बन जाएगा क्या? और इसके आगे की कहानी आपको पता है। चलो अब यहीं पर काम, चलो ये लीजिए, ये हो गया ना C H two C H two. अब बेटा बताओ, अब इसमें अगर आप टू इक्विवेलेंट nbs डालोगे तो अभी तो मैंने आपको समझाया था, यही तो क्वेश्चन ऊपर वाला, जरा देखो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया जनाब, कहाँ गया, देखो ये तो क्वेश्चन था। तो एक बी आर इधर लगा था, एक बी आर इधर लगा था, तो क्या मैं आप डायरेक्ट प्रोडक्ट बना दूं बेटा, क्योंकि आप समझ गए हो। तो जैसे टू इक्विवेलेंट nbs डालोगे तो बेटा इसका जो प्रोडक्ट आएगा, जब आप यहाँ पर टू इक्विवेलेंट nbs डालोगे तो एक ब्रोमीन इधर, एक ब्रोमीन इधर, इसका मैकेनिज्म मैं आपको अभी जस्ट इसके पहले वाले एग्जाम्पल में बेटे बता चुका हूँ मैं। तो देखिए क्या होने वाला है, क्या कुछ बेटा ये इस तरह का हो जाएगा क्या, है ना मस्त और ज़बरदस्त क्वेश्चन। ए और बी को आइडेंटिफाई करना था, एक बी आर आपका यहाँ लग जाएगा और एक बी आर आपका यहाँ लग जाएगा। So this will be your B and this will be your A. So इस तरह से हम ए और बी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसा क्वेश्चन था, था ना मस्त। तो इस तरह से बेटा देखो कि क्या क्या चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, कैसे कैसे nbs से रिलेटेड क्वेश्चंस हो सकते हैं वो आपके सामने है बेटे, है ना। तो इसका मैंने प्रॉपर सोल्यूशन भी दे रखा है, यू कैन चेक, ये पूरा का पूरा डिटेल में आपके सामने है, ये सब है ना, कुछ इस तरह से ऐसे करके है, है ना, बस ये है, है ना। इसमें एक चीज़ और कर, कर मतलब इसमें एक पार्ट और हम भी हम कर सकते हैं, जैसे इस क्वेश्चन में सोल्यूशन मैंने दिया है। अगर आप यहाँ पर एक जिंक डस्ट डाल दो, जिंक डस्ट और हीट, तो सी बनेगा। तो इसमें आप ये कर सकते हो बेटे कि इसको आप क्या करो, जब आप जिंक डस्ट और हीट डालते हो ना, तो जो वीक डाईहैलाइड होते हैं इस तरह से, अगर यहाँ पे हेलोजन लगा, यहाँ पर हेलोजन, तो जिंक डस्ट और हीट क्या करता है, यहाँ से इनका रिमूवल कर देता है और यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाता है कुछ इस तरह से। तो अगर जिंक डस्ट डालोगे तो ये दोनों ब्रोमीन निकल जाएंगे और यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा। So this will be like this. मतलब देखो कितना तगड़ा क्वेश्चन और बन गया बेटे, ये लीजिए, दिस विल बी योर सी। ये लीजिए जनाब, आ गया मजा, हो गया मजा, मस्त मस्त जबरदस्त काम हो गया। तो ये क्वेश्चन भी आपका क्लियर हो चुका है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए ये देखिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन बेटा, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। अल्कोहलिक केवच और हीट अगर आपको नजर आ जाए तो इसका मतलब बेटा होता है बीटा एलिमिनेशन।
रिएक्शन। हालांकि ये सब मैं आपको एलिमिनेशन रिएक्शन में बताऊंगा, बट यहाँ पर जरूरत पड़ रही ना बेटा, इसलिए हम आपको बता, आ, समझा दे रहे हैं सो दैट कि बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन होता है, ठीक है। अब जैसे ये कंपाउंड है, है ना, ये अच्छा यहाँ पे बेटा ये, ये इस तरह का है, ये डबल यहाँ पर है, यहाँ पे ये कैसे बनेगा ये देखना है, है ना। आप साइक्लोहेक्सीन से बेंजीन बना सकते हो, उसके लिए कैसे कैसे क्या क्या रिएजेंट यूज़ करने हैं वो हमें बताने हैं। एक बार पॉज करो और आप देखो, सोल्यूशन मत देखना बेटे, है ना, एक बार पॉज करो और देखो, आप चेक करो और इसको सॉल्व करते हैं। सोल्यूशन आपके सामने देख ही लो फिर आप, है ना, आप, आप सॉल्व कर लिया होगा बेटा। बताओ क्या ये आपका एलाइलिक हाइड nbs है, तो यहाँ पे बी हटेगा, बी आर आ गया, आ गया बी आर। जब आप अल्कोहलिक केओएच डालते हो तो बीटा एलिमिनेशन होता है with respect to leaving group. ये लीविंग ग्रुप है बेटे। अब देखो हाइड्रोजन यहाँ पर भी, बट ये हाइड्रोजन डबल बॉन्ड से अटैच्ड है और यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, इसके रिस्पेक्ट में ये अल्फा कार्बन, ये बीटा कार्बन है, तो बीटा हाइड्रोजन निकलेगा यहाँ से और एच बी आर बाहर हो जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा। देखिए हो गया ना बीटा एलिमिनेशन बेटे, देखो यहाँ से, देखो यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, आ गया, ठीक है। फिर से आपने nbs डाला, तो जैसे आप nbs डालोगे तो बेटा देखो ये वाला जो हाइड्रोजन या ये वाला हाइड्रोजन सिमेट्रिकल है बेटे दोनों, देखो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, या इधर वाला भी लेते तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, तो ये आपका कौन सा अलाइलिक, सीधे फिर यहाँ पे बी आर लग जाएगा। अब जैसे बी आर लगा तो इधर जो हाइड्रोजन है बेटा वो डबल बॉन्ड से अटैच्ड है, इधर जो हाइड्रोजन है तो लिविंग ग्रुप रेस्पेक्ट में इसको आप अल्फा बोलोगे, इसको आप बीटा बोलोगे, तो बीटा एलिमिनेशन हो जाएगा इस ब्रोमीन के साथ ऐसे, और यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा, this will be your benzene. तो सोचो साइक्लोहेक्सीन से आप nbs का यूज करके, nbs और अल्कोहलिक केओएच का यूज करके you can form benzene actually, you can form benzene actually, right. बात समझ रहे हो बेटे? और ऐसे ही ये क्वेश्चन और तगड़ा वाला है, जरा इसको ट्राई करें, देखिए जरा ध्यान से, बहुत मस्त क्वेश्चन ये भी है, जरा इसको भी ध्यान से देखें बेटे। ये बनाना है तो इसके लिए हम क्या क्या कैटलिस्ट यूज कर सकते हैं, ये बनाना है, क्या क्या कैटलिस्ट या फिर क्या क्या हम रिएजेंट यूज कर सकते हैं, ये बनाना है। तो इस, तो बहुत सिंपल तरीका है बेटे, बहुत सिंपल तरीका है। क्या जरा देखो, देखो क्या क्या बेटा, यहां पर जो हाइड्रोजन होगा वो आपका एलाइलिक हाइड्रोजन होगा, देखिएगा ध्यान से, और ये वाला हाइड्रोजन कैसे, hydrogen single single double, hydrogen single single double, ठीक है। अगर हम इसमें टू इक्विवेलेंट nbs डाल दें तो यानी ये वाला भी निकल जाएगा, ये वाला भी निकल जाएगा, फ्री रेडिकल यहाँ भी बन जाएगा और फ्री रेडिकल यहाँ भी बन जाएगा, और यहाँ पर बी आर लग जाएगा। तो यहाँ पर फ्री रेडिकल बन गया, यहाँ पर फ्री रेडिकल बन गया, यहाँ पर, यहाँ पर ये हाइड्रोजन हो गया आउट, ठीक है, और यहाँ पर लग गया बी आर। ये भी समझ में आया। जिंक डस्ट हीट डालोगे बेटा तो ये दोनों बाहर निकलेंगे और साइक्लाइजेशन हो जाएगा कुछ इस तरह से। देखो ये दोनों फ्री रेडिकल, जब इसको निकालोगे तो यहाँ पर फ्री रेडिकल जनरेट होगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है, और जब फ्री रेडिकल जनरेट होगा तो फिर ये साइक्लिक फॉर्म बनेगा। कितने मेंबर का? सिक्स मेंबर का। तो आप सिक्स बना लो, मैं यहाँ पर भी आपको बना के दिखा देता हूँ, सिक्स बना लो, नंबरिंग कर लो आप, one two three four five six, one two three four five six. अब जरा देखो बेटा वन पे कुछ है नहीं है, टू थ्री पे डबल बॉन्ड है, टू थ्री पे डबल बॉन्ड, ये देखो ऐसे बनाना है, फोर फाइव पे डबल बॉन्ड है, फोर फाइव पे डबल बॉन्ड है, ये देखिए आ गया, ये आ गया आपका। अब बताओ बेटा, अब इसके बाद फिर ये जो हाइड्रोजन है क्या ये एलाइलिक हाइड्रोजन है?
बोलो ना बेटे। और अगर आप उसमें वन इक्विवेलेंट NBS डालते हो तो ये हाइड्रोजन हटेगा, यहाँ पर ब्रोमीन आएगा। उसके बाद फिर बेटा बताओ यहाँ पर हाइड्रोजन लगा है, ये अल्फा है और ये बीटा है, यहाँ से एच बी आर निकल जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा in presence of alcoholic K O H heat, और ये बेंजीन बन जाएगा। देखिए जरा जनाब, देखिए जरा जनाब, है ना मस्त और जबरदस्त क्वेश्चन। तो कुछ इस तरह से बेटे आप बढ़िया से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। आप बहुत तगड़े, अभी और भी आपको बहुत तगड़े क्वेश्चंस दिखा रहा हूं, आप टेंशन ना ले बिल्कुल भी, ठीक है। तो चलिए अब आगे बात करते हैं। तो और बेटा आप और जबरदस्त और तगड़ी बात करने जा रहे हैं, बढ़िया मस्त और, है ना। तो आई होप बेटा इन क्वेश्चंस में आप बहुत इंजॉय कर रहे होगे, है ना, काफ़ी कुछ आप सीख रहे होगे, है ना, जो कि आपके बहुत अच्छा काम आने वाला है। nbs के जो जो चीज़ें हैं सब कुछ, है ना, अब आपको समझ में आ गया होगा कि आगे, आगे आने वाले लेक्चर्स में भी हम लोग कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं, राइट। तो एक छोटा सा चीज़ हम आपको आगे पहले और बताएं, वो हम बताना चाहते हैं। जैसे कि बेटा कहीं कहीं पर एम एन ओ टू का भी यूज हो जाता है। जैसे आपने जिंक डस्ट देखा कि जैसे कि हेलोजेंस लगे थे तो उनको हटा के वहाँ पर फ्री रेडिकल बना देता था, ठीक है। ऐसे एम एन ओ टू भी क्या होता है बेटा, ये बहुत सिलेक्टिव होता है, ये, ये आपका एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो कि बहुत सिलेक्टिव होता है, वेरी सिलेक्टिव। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स में मैंने सारी चीज़ें बता रखी हैं, है ना। It converts allylic and benzylic alcohol to aldehyde, यानी आपके पास कोई सा भी, है ना, अगर हम बात करें यहाँ पर, चलो हम आपको दिखाते हैं। अगर यहाँ पर लाइक हमने कहा कि सपोज ये है, एक जस्ट एग्जाम्पल आप देख लो, सपोज यहाँ पर OH है। अच्छा, अल-, अलाइलिक अल्कोहल क्या होगा बेटे, पता है ना आपको, single single double, so OH single single double is your allylic alcohol, right बेटे, and OH single single PH is your benzylic alcohol, benzylic alcohol. अब अगर आप इसमें एम एन ओ टू डाल देते हो, एम एन ओ टू डाल देते हो, या फिर इसमें अगर आप एम एन ओ टू डाल देते हो, तो ये अल्कोहल ग्रुप को बेटा किसमें कन्वर्ट कर देता है, अल्डिहाइड ग्रुप में कन्वर्ट कर देता है, सी एच ओ ग्रुप में, अल्डिहाइड ग्रुप में। बात समझ रहे हो, सी एच ओ ग्रुप में कन्वर्ट कर देता है कुछ इस तरह से। यहाँ पर जो भी कार्बन होगा वो सी एच ओ में चला जाएगा, है ना। इसको हम एग्जाम्पल के तौर समझाएंगे तो ज़्यादा बेटर समझ पाओगे। तो अभी ये समझ गए ना बेटे कि अलाइलिक क्या होता है और बेंजाइलिक क्या होता है। तो यहाँ पर आप ऐसे लिख लो कि इसको अल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा और इसको भी ये अल्डिहाइड में। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर हम इसकी बात करें, सो ओ एच सिंगल सिंगल और ये डबल, ये देखो O H single single double, तो ये आपका अलाइलिक अल्कोहल हो गया। अब अगर ये अलाइलिक अल्कोहल है उसमें आपने एम एन ओ टू डाला, बहुत सिलेक्टिव होता है बेटा, अलाइलिक और बेंजाइलिक को ही ये अल्डिहाइड में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर ये ऐसे ही रहेगा। और बेटा देखो यहाँ पर ये, ये कार्बन था, ये कार्बन था, ये कार्बन था, तो ये वाला जो कार्बन है, यहाँ तो कार्बन है नहीं, तो यहाँ वाला जो कार्बन है ये वाला आपका किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बेटे, सी एच ओ में। देखिएगा ये कुछ इस तरह से, ये यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा और यहाँ पर ये इसको सी एच ओ में कन्वर्ट कर देगा, समझ रहे हो। ये वाला पार्ट आपका कार्बन से, ये जो कार्बन है ये सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। ऐसे अगर हम बेंजाइलिक ले लेते कुछ इस तरह से, है ना, कुछ ऐसे O H single single P H, है ना, तो ये आपका बेंजाइलिक हो गया अल्कोहल, बेंजाइलिक अल्कोहल हो गया, है ना। अब अगर आप इसमें एम एन ओ टू डाल देते बेटे तो क्या करता है, ये देखो कार्बन है ना बेटे यहाँ पर, ये इस तरह से ये सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब ये बेंजल्डिहाइड बना देता है आपका, क्या बना देता, सी एच ओ बेंजल्डिहाइड, है ना। So this is the function of, so this is a very selective reagent, this is a very selective reagent, है ना। तो आप समझ रहे होगे it converts allylic and benzylic alcohol to aldehyde, है ना, ये बात समझ। अच्छा आपने ऐसा क्यों बोला, अब ये ऐसा मैंने इसलिए बोला, ये मैंने क्यों समझाया आपको, आप जरा देखिए अलग क्वेश्चन, थोड़ा पॉज कीजिएगा और बेटा बढ़िया तरीके से मस्त तरीके से एक बार इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, बहुत मस्त और ज़बरदस्त क्वेश्चन है, है ना। यहीं पर हम आपको सब फटाफट फटाफट यहीं सब बता देंगे, प्रोडक्ट देखते देखते ही बना डालेंगे इसको हम, ठीक है। चलिए देखिए, तो आपने आई थिंक आपने पॉज करके इसको ट्राई कर लिया होगा। आप जरा देखना बेटा, क्या यहाँ पर आपने सबसे पहले एम एन ओ टू डाला है, तो क्या ये ओ एच, देखो ओ एच यहाँ पे सिंगल है बेटे, देखो so O H single single double, तो इसका मतलब ये कौन सा है बेटा, क्या ये अलाइलिक अल्कोहल है, यानी क्या ये तुरंत इसको अल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा, मतलब ये जो सी एच ओ वाला पार्ट है क्या बेटा ये आपका सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, जरा देखिएगा ध्यान से, क्या ये आपका सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। थोड़ी देर के लिए बेटा हम यहीं पे बना के दिखाना चाहते हैं हम आपको, है ना। इसको हम ऐसे कर दें और जरा देखो जरा ध्यान से, क्या ये आपका सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पे कार्बन है ये और ये आपका सी एच ओ में कन्वर्ट हो गया, तो आपका एम एन ओ टू का काम हो गया। अब आपने डाला nbs, तो nbs क्या करता है, उसके बाद अल्कोहलिक है ना, अल्कोहलिक के ओ एच और हीट है, अल्कोहलिक के ओ एच और हीट है, nbs अल्कोहल, तो पहले nbs देखो। अब nbs क्या करेगा बेटा, एलाइलिक और या फिर बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन कराएगा। तो जरा देखो बेटा, अब यहाँ पर जितने भी हाइड्रोजन्स लगे हुए हैं, जितने भी हाइड्रोजन्स लगे हुए हैं, चेक करो, जहाँ जहाँ भी हाइड्रोजन लगे हैं वो सब के सब डबल बॉन्ड से लगे हुए हैं, वो सब के सब डबल बॉन्ड से लगे हुए हैं। और डबल बॉन्ड वाला हाइड्रोजन जो होता है आपका क्या होता है, विनाइलिक हाइड्रोजन होता है, जो कि रिप्लेस नहीं होता, ये हम आपको बता चुके हैं। यहाँ पर हाइड्रोजन है ही नहीं, यहाँ पर हाइड्रोजन है ही नहीं, ये भी सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री, बात समझ रहे हो। यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन है और ये सी एच थ्री है, ये भी आपका विनाइलिक हाइड्रोजन है। तो अब बचता कौन सा है, सिर्फ यहाँ वाला हाइड्रोजन बचता है, सिर्फ ये वाला। और ये जो हाइड्रोजन है बेटा देखो, hydrogen single single double, this is your benzylic, sorry allylic hydrogen, allylic. और बाकी के ये जितने भी हाइड्रोजन थे, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये सब के सब विनाइलिक हाइड्रोजन थे, जिनके लिए बॉन्ड एनर्जी बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है, वो मैं आपको लास्ट लेक्चर में बता चुका हूँ बहुत अच्छे से। तो सिर्फ यहाँ पर हमें यही नजर आ रहा है, हालांकि एक और होगा बट दोनों एक ही बात है। तो अलाइलिक हाइड्रोजन आपका ये है, तो जब आप nbs डालोगे तो बेटा यहाँ पर बी आर लग जाएगा, तो मैं लगा दूँ बी आर, देखो यहीं पर मैं करना चाहता हूँ एक्चुअली मैं, है ना। तो अब मैंने लगाया यहाँ पर बी आर, अब ऐसे ही समझो ना बात को, तो यहाँ पर मैंने लगाया बी आर, बी आर लगाया। इसके बाद आप अल्कोहलिक केओएच हीट कर रहे हो, ओहो, तो अल्कोहलिक केओएच तो ये क्या देता है आपका, बीटा एलिमिनेशन देता है, बीटा एलिमिनेशन। तो भैया ये देखो यहाँ पर ये अगर ये अल्फा है तो बेटा इधर ही हाइड्रोजन लगा कि नहीं लगा, तो यहाँ से बेटा एच बी आर निकल जाएगा क्या यहाँ से ऐसे, और बेटा यहाँ पर क्या डबल बॉन्ड आ जाएगा क्या। तो अगर हम यहाँ पर देखें ध्यान से तो बेटा क्या यहाँ पर ये सब हट जाएगा, हटा रहा हूँ, ठीक है, और ये हट जाएगा, और यहाँ पर जब आप अल्कोहलिक केओएच डालोगे तो बेटा फाइनली यहाँ पर क्या डबल बॉन्ड आ जाएगा क्या, ये लीजिए, this will be your final product, this will be your final product, this will be your final product. कहानी समझ में आती है बेटे? तो ये पूरी की पूरी कहानी है। यहाँ पर और भी काफी कुछ कर सकते हो। मान लो आपने थर्ड में यहाँ पर क्या डाल दिया, एस बी एच डाल दिया, सोडियम बोरोहाइड्राइड डाल दिया। सोडियम बोरोहाइड्राइड क्या करता है बेटा, अल्डिहाइड को क्या करता है, अल्कोहल में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर जहाँ पर अल्डिहाइड है अगेन ये सी एच टू एच हो जाएगा और ये ऐसे ही रहेगा, तो यहाँ पर अगेन सी एच टू एच हो जाएगा। बात समझ रहे हो? तो अगर एस बी एच डाल दोगे तो अल्डिहाइड को एस बी एच क्या करता है, अल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट करता है, तो इस अल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा अगेन, तो यहाँ पर सी एच टू ओ एच हो जाएगा और फिर और ये तो बन चुका है, ये ऐसे ही रहेगा आपका। तो आई होप आप समझ गए होगे बेटा कि कैसा क्या है। अब मैं इस पूरे को रिमूव कर दे रहा हूँ बहुत बढ़िया तरीके से, जरा देखिए आप, ये देखिए कहानी, ये आपके सामने ये क्वेश्चन आपका था और प्रोडक्ट भी मैंने आपको बना के दिखा दिया बेटे। कहानी क्लियर है? कहानी क्लियर है बेटे एकदम अच्छे से? चलिए तो अब जरा देखो इसका सोल्यूशन मैंने बनाया है, तो अब देखो कोई सोल्यूशन मैंने पूरा खींच के बनाया है इसको, एकदम एक एक चीज़ एक एक स्टेप मैंने बताया है। तो अब यू कैन चेक, देखो आप चाहो तो आप एक बार नज़र डाल लो इस सोल्यूशन में। देखो सबसे पहले एम एन ओ टू डाला, देखो यहाँ पर एम एन ओ टू डाला बेटा, एम एन ओ टू ने क्या किया, सी एच टू एच को सी एच ओ में कन्वर्ट कर दिया। ये देखिए पहले स्टेप है ना, ये आपका विटामिन ए है बेटा, है ना, रेटिनॉल है ये, ठीक है। और उसके बाद फिर देखो अगले स्टेप में क्या हुआ, आपने क्या किया यहाँ पर अगले स्टेप में आपने यहाँ पर nbs डाला, nbs ने देखो इस हाइड्रोजन को रिप्लेस किया और यहाँ पर ब्रोमीन आ गया, देखो आ गया ब्रोमीन। फिर आपने अल्कोहलिक केओएच डाला, बीटा एलिमिनेशन हुआ और बीटा एलिमिनेशन होने के बाद देखो यहाँ से, यहाँ से जब बीटा एलिमिनेशन हुआ तो बेटा देखो यहाँ से, यहाँ से एच और ये बी आर निकल गया, यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, देखो ये डबल बॉन्ड आ चुका है यहाँ पर, ये देखो। और अगर एस बी एच डाल दोगे तो फिर से ये अल्डिहाइड अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा and this is called what, vitamin A two. क्या बोलते हैं इसको, विटामिन ए टू बोलते हैं। तो कहानी क्लियर है बेटे? तो आई थिंक पूरा प्रॉपर सोल्यूशन भी है, सब कुछ है, लेकिन आप देखो अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है बेटा, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ये दिखाने की कोशिश की, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो cut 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 करके वहीं पे आप तुरंत सारे के सारे आंसर्स दे सकते हो, जवाब दे सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं बेटा इसकी। बहुत सिंपल है भाई, अब टाइम नहीं लगाना है बिल्कुल भी, है ना। ये जो कंपाउंड है ना बेटा, दिस इज टेस्टोस्टेरोन, है ना। इस कंपाउंड को हम लोग क्या बोलते हैं, टेस्टोस्टेरोन। nbs है, सी सी एल फोर है, तो एलाइलिक या बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगा यहाँ पर। अब चेक ये करना है बेटा कि ये डबल बॉन्ड है, तो अगर ये डबल बॉन्ड है तो इधर तो हाइड्रोजन है नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर हाइड्रोजन है और इधर भी हाइड्रोजन नहीं है बेटे, तो अभी अच्छी बात है बेटा, इधर ही तो हाइड्रोजन है, ये हटेगा, यहाँ ब्रोमीन आ जाएगा। यहाँ पर देखो ना हाइड्रोजन सिंगल, देखो ना यहाँ पर अगर हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन सिंगल सिंगल डबल, ये आपका एलाइलिक हाइड्रोजन, ये हटेगा, बी आर आ जाएगा, सिंपल। तो बड़े बड़े कंपाउंड को देख के डरना भी नहीं है आपको कि इतना बड़ा कंपाउंड क्या करे, कुछ नहीं, सब डराने की कोशिश किया जाता है आपको, तो आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, है ना। आप आराम से आगे बढ़ें और बिना किसी फियर के।
चलिए अब find total number of products including stereoisomers. फिर से बढ़िया क्वेश्चन आ गया, तगड़ा वाला क्वेश्चन आ गया। अब जरा इसको ट्राई करें, पॉज करें और ट्राई करें, फिर हम आगे आपको समझाते हैं। पॉज करें और ट्राई करें, फिर हम आपको आगे समझाते हैं। चलिए तो अब शुरू करें। देखिएगा जनाब, यहां पर भी हाइड्रोजन जो लगा है, ये वाला हाइड्रोजन, यहां पर ऐसे हाइड्रोजन लगा होगा। देखिए इसको सी एच कर देते हैं, इसको सी एच टू करके हाइड्रोजन, देखो hydrogen single single double, hydrogen single single double, यानी कि एक फ्री रेडिकल यहाँ बन सकता है, एक फ्री रेडिकल यहाँ बन सकता है, दोनों अलग बनेंगे। बनाया जाए, चलिए देखिए, तो पहले ये वाला बनाते हैं, C H two C H double one C, और देखते हैं कितने प्रोडक्ट बनेंगे मस्त तरीके से, ठीक है। C H two C H three, इसके बाद रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी आप बना लो, बना लिया जाए इसको वन टू थ्री, तो पहले स्केलेटन बना लें। एक कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच है, C H two C H C H C H two C H three. अब ये फ्री रेडिकल आपका यहाँ पर चला जाएगा थर्ड पोजीशन पे, और ये टू थ्री से यहाँ चला जाएगा। ये दूसरा, अगर हम यहाँ से निकालते तो क्या होता, देखिएगा जरा जरा, तो C H three C H double one C H C H free radical और ये सी एच थ्री हो जाता। और बेटा अगर हम इसका रेजोनेटिव स्ट्रक्चर बनाते तो वन टू थ्री ऐसे ये यहाँ पे चला जाता। तो चलो बनाते हैं, पहले स्केलेटन बना लिया इसका, C H three C H C H C H है ना, और यहाँ पर आपका सी एच थ्री, पांच कार्बन है, चेक कर लेना, one one two three four five, one two three four five. अब ये वन से थ्री पे चला जाएगा, मतलब ये यहाँ चला जाएगा बेटे, डबल वन टू थ्री से टू वन में आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। ये देखिए जरा, देख लीजिए जनाब ध्यान से और गौर फरमाइए, एकदम ज़बरदस्त तरीके से देख लीजिए और गौर फरमाइए, एकदम मस्त और ज़बरदस्त तरीके से। और देख लीजिए कोई आइडेंटिकल तो नहीं है, ये सब भी चेक कर लो आप बढ़िया तरीके से, कोई आइडेंटिकल है कि नहीं। एक बार ये मैंने सारे पॉसिबिलिटी बताई। अब यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे इस तरह से, और जो आइडेंटिकल होगा उसको हम कट कर देंगे और ब्रोमीन लगाएंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे कि टोटल पॉसिबल प्रोडक्ट्स कितने हो सकते हैं। तो आइडेंटिकल कोई है कि नहीं है, जरा ये चेक कर लो आप बेटे, जरा ध्यान से चेक करें बेटे। C H C H three यहाँ पर है, सी एच थ्री है, फिर सी एच है, सिंगल डबल, देखते जाना, सी एच थ्री है, सी एच थ्री है, सी एच है, ओहो सिंगल डबल। आपको नहीं लग रहा बेटा कि ये और ये दोनों आइडेंटिकल है? देखो ना, अगर हम बात करें यहाँ पर नंबरिंग, अगर आईयूपैक की बात नहीं कर रहा हूँ, जस्ट नॉर्मल नंबरिंग अगर हम करके देख लें अब, ओहो, अगर हम नॉर्मल नंबरिंग करके देख लें बेटे, यहाँ पर, यहाँ पर सी एच था ना बेटे, नॉर्मल नंबरिंग करके देख लें यहाँ से। तो देखो अब देखो जरा सा इस, इस चलो अच्छा इस तरफ से नंबरिंग किसका करते हैं, तो वन टू थ्री फोर फाइव, और यहाँ पे सी एच थ्री, तो सी एच थ्री की तरफ से वन टू थ्री फोर फाइव, ध्यान से देखना। तो देखो वन पे सी एच थ्री, वन पे सी एच थ्री, टू पे सी एच, टू पे सी एच, थ्री और फोर पे डबल बॉन्ड, थ्री और फोर पे डबल बॉन्ड, और फिर आगे C H three. Yes, both are identical बेटे, बोथ आर आइडेंटिकल। तो हमें किसी एक को क्या करना होगा, कट करना होगा, किसी एक को हमें क्या करना होगा, कट करना होगा। यहाँ पर सी एच है और यहाँ पर क्या था बेटे, सी एच, और ये आपका सी एच थ्री था, यहाँ पर आपका था क्या, और ये आपका इधर सी एच थ्री था ना, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच था और ये आपका सी एच थ्री था जी, राइट। चलिए तो किसी एक को कट कर देते हैं, तो चलिए हम इसको कर देते हैं कट। अब आगे बढ़े, अब ब्रोमीन को अटैक मारिए यहाँ पर, यहाँ पर। इसमें से क्यों कट किया, क्योंकि ये दोनों कैसे हैं बेटे, आइडेंटिकल हैं। तो आइडेंटिकल बेटा जरूर चेक कर लेना, और अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो आइडेंटिकल चेक करने तो आप तुरंत आईयूपैक नाम लिख के देख लेना। आईयूपैक नेम अगर सेम आ जाता है इसका मतलब कंपाउंड सेम है। सबसे बेस्ट तरीका होता है अगर आपको कंफ्यूजन हो कि आइडेंटिकल है कि नहीं है, ठीक है। चलिए ओके, नाउ अब इनके प्रोडक्ट्स क्या हो सकते हैं, थोड़ा उनकी बात करते हैं, थोड़ा उनकी बात करते हैं। जरा देखिए बेटा, गौर फरमाइएगा। तो यहाँ पे ब्रोमीन लग जाएगा, ये अटैक मार देगा यहाँ पर, देखो तो यहाँ पर सी एच टू, यहाँ पे बेटा बी आर, इसके बाद सी, इसका हाइड्रोजन ऐसे कर दें, डबल बॉन्ड सी, इसका हाइड्रोजन ऐसे कर दें, फिर यहाँ पर बेटा सी एच टू और ये सी एच थ्री। चलिए यहाँ पे ब्रोमीन यहाँ अटैक हो जाएगा, तो सी एच सी और यहाँ पर एच ऐसे लिख दूँ, सी एच और यहाँ पर सी, इसके हाइड्रोजन को ऐसे लिख देते हैं, इसके ब्रोमीन को ऐसे लिख देते हैं, और यहाँ पर सी एच टू, यहाँ पर सी एच थ्री। चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब इसकी बात करते हैं, आइडेंटिकल है तो कैसे भी, तो अब यहाँ पर ब्रोमीन को अटैक कराते हैं बेटे, तो देखो सी एच थ्री सी और यहाँ पर एच और बेटा यहाँ पर बी आर लगा दिया, और यहाँ पर सी और यहाँ पर एच, फिर सी और यहाँ पर एच और यहाँ पर ये सी एच थ्री, एच और सी एच थ्री। देखिए ध्यान से, एकदम एकदम बढ़िया तरीके से बेटे, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी जरा सी भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखना बेटे, ठीक है, ओके। अब गौर फरमाइएगा, जरा ध्यान दीजिएगा। इसकी बात करें अगर हम बेटे, तो देखो ये वाला जो कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है, तो यहाँ तो ऑप्टिकल तो ये शो करेगा नहीं, और सब जगह कहीं पे कायरल सेंटर है नहीं, बट अगर इस डबल बॉन्ड को अगर हम बंद कर दें तो देखो ये दोनों ग्रुप अलग, ये दोनों ग्रुप अलग, मतलब ये आपका ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, तो आपका ई एंड जेड बनेगा या सीस एंड ट्रांस जो भी है, तो यहाँ पर वन प्लस वन टू बन जाएंगे, ये हो जाएगा। इसकी बात करो बेटा तो यहाँ से जी आई शो नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि दोनों की सेम हो जा रहे हैं। बट अगर इसकी बात करो तो कायरल सेंटर है तो ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, और यहाँ पर फिर कितने हो जाएंगे, टू हो जाएंगे। ये बड़ी बढ़िया, बहुत बढ़िया चीज़ है। यहाँ पर एक कायरल सेंटर भी है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म भी शो कर रहा है ये, और ये डबल बॉन्ड की वजह से देखो ज्योमेट्रिकल भी, देखो ये दोनों अलग है इधर, और देखो ये दोनों अलग है। लेकिन जब कभी भी ऐसा आ जाए ना बेटा, तो इसका सिंपल तरीका, जब कभी भी ज्योमेट्रिकल ऑप्टिकल एक साथ आ जाए, हालांकि मैंने ये ऑप्टिकल में बहुत बढ़िया तरीके से आपको समझाया हुआ है, लेकिन आप बात को समझना मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। तो ऐसे केस में बेटा जहाँ से स्टीरियो आइसोमर, भाई ज्योमेट्रिकल भी स्टीरियो है, ऑप्टिकल भी स्टीरियो, जहां भी स्टीरियो आइसोमर्स के सेंटर होते हैं, जैसे यहां पर देखो स्टीरियो आइसोमर शो करेगा, ज्योमेट्रिकल भी तो स्टीरियो है, यहां से भी स्टीरियो, तो हम बोलते हैं इसको स्टीरियोजेनिक सेंटर। तो एक स्टीरियोजेनिक सेंटर बेटा ये हो गया आपका, और एक स्टीरियोजेनिक सेंटर ये हो गया। और अगर कंपाउंड अनसिमेट्रिकल है तो अनसिमेट्रिकल तो है ही है, तो उसमें जो नंबर ऑफ आइसोमर्स होते हैं बेटा, स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं, वो two to the power N होते हैं, टू टू द पावर एन होते हैं। और जहां पर एन होता है, है ना, number of stereogenic centre, number of stereogenic centre, stereogenic centre, तो यहाँ पर स्टीरियोजेनिक सेंटर एन का वैल्यू कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा बेटे। So two to the power two हो जाएगा, दैट विल बी फोर। तो यहाँ पर फोर आ जाएंगे टोटल। तो बेटा टोटल प्रोडक्ट्स कितने हो जाएंगे, two plus two plus four. So total products आपके जो आ जाएंगे that will be two plus two plus four and that will be eight. बताओ बेटा ग्रेट क्वेश्चन था कि नहीं था? था ना एकदम मस्त और जबरदस्त। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म और ज्योमेट्रिकल में ये सब चीज़ें मैंने बहुत डिटेल में बहुत बढ़िया तरीके से पहचान बता रखी हैं, बहुत बढ़िया तरीके से बता रखी हैं बेटे। तो ये चीज़ आपके सामने हो गया, ये कहानी क्लियर हो गई, ये सोल्यूशन आपके सामने है, सब बता रखा है यहाँ पर बढ़िया से। अच्छा ये वाला क्वेश्चन तो बेटा हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, ये वाला जो क्वेश्चन है ये हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। इसका जो आंसर आया था कितना आया था अगर आपको याद होगा तो इसका हम लोगों ने आंसर कितना निकाला था, नाइन निकाला था, है ना। ये कंपाउंड कुछ इस तरह का मैंने लिखा हुआ था, ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, ऐसे लिखा हुआ था, ठीक है। यहाँ से फ्री रेडिकल बनाया था एक, है ना, ये हाइड्रोजन था यहाँ पर, यहाँ, यहाँ से बनाया था, हाइड्रोजन यहाँ था, हाइड्रोजन एक यहाँ फ्री रेडिकल बना था और एक फ्री रेडिकल आपका हाइड्रोजन से यहाँ पे बना था, समझ रहे हैं ना बेटे। और ऐसे करके हम लोगों ने इसको कंप्लीट किया था, और एक फ्री रेडिकल यहाँ पे बना था, यहाँ पे बना था। चलो छोड़ो, पता है आपको, कर चुके हो आप, छोड़ो, आप ये काम कर चुके हो, तो ये वाला सॉल्व है ऑलरेडी, है ना, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, है ना। हालांकि इसका सोल्यूशन भी मैंने लिख रखा है, फिर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको पता है कैसे करना है ना। ये देखो पूरा का पूरा यहाँ पर ये है। नेक्स्ट, अब ये क्वेश्चन पे आ जाओ, देखो ध्यान से करना बढ़िया तरीके से, ठीक है, एकदम मस्त तरीके से। आई होप बेटा कि आपको अलाइलिक बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन अब लाइफ में कभी दिक्कत नहीं होगी। बेटा nbs डाला आपने, nbs जब आप डाल रहे हो तो बेटा बताओ अलाइलिक, तो बेटा ये तो सी एच, यहाँ पर क्या है, सी एच टू एच है ना, तो क्या ये बेंजाइलिक हाइड्रोजन होगा? देखो ना, इसको सी एच टू और यहाँ पर एच लिखें तो hydrogen single single P H, तो बेटा ये, ये आपका बेंजाइलिक होगा। और अगर ये बेंजाइलिक होगा तो बेटा बताओ क्या बनेगा। अगर आप इसमें nbs डाल दोगे, आप पॉज करके ट्राई करना, ठीक है, आप इसको अगर आप यहाँ पे nbs डाल दोगे तो देखो ये क्या करेगा बेटे, यहाँ पर क्या C H two B R कर देगा, यस बिल्कुल कर देगा। उसके बाद फिर अगर आप यहाँ पर C H three S N A डालते हो तो ये देखो माइनस है, सी एच थ्री माइनस आपका बेटा जो होता है ये मॉडरेट बेस होता है, मॉडरेट। और बेटा ये जो हेलोजन है, अब देखो यहाँ पर ये लिविंग ग्रुप है, ये leaving group, no doubt this is a better leaving group, क्योंकि आई और बी आर में अगर हम कंपैरिजन करें तो आई बेटर लिविंग ग्रुप होता है, बट बेटा यहाँ पर डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, ये यहाँ पर डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से ये अराइल वाला केस बन जाएगा जो कि एस एन देता ही नहीं है, यहाँ से निकल ही नहीं पाएगा, तो ये वाला ब्रोमीन निकलेगा। और यहाँ पर बेटा एस एन टू मैकेनिज्म के थ्रू यहाँ पर सी एच थ्री एस यहाँ पर अटैक कर देगा, ये यहाँ से निकलेगा तो यहाँ प्लस डेवलप होगा, हालांकि एस एन टू होगा, है ना, बट प्रोडक्ट मैं बना दे रहा हूँ। तो यहाँ से देखो क्या होगा, आपका कुछ ये कंपाउंड बन जाएगा, यहाँ से आई और ये आपका सी एच टू और बेटा यहाँ पर आपका एस सी एच थ्री हो जाएगा। तो देखो कौन सा है, देख लो, चेक करो बेटा, है ना, I C H two S C H three, you can check, option A है करेक्ट क्या, चेक कर लो बेटे, ये आपका ऑप्शन आ गया। चलो अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये देखिए जनाब, ये देखिए जनाब, S O C, S O two C L two H new है बेटे, ये आपका Reeds Reaction है, फिर nbs, फिर के एस एच। आगे ना मस्त क्वेश्चन। तो Reeds Reaction में मैंने आपको क्या बताया था बेटा, यहाँ पे एलाइल, तो nbs में एलाइलिक बेंजाइलिक की बात होती है, एस ओ सी एल टू में क्या हम लोग थ्री डिग्री और टू डिग्री और वन डिग्री की बात करते हैं। अगर आप देखो बेटा यहाँ पर हाइड्रोजन की बात देखें अगर, तो नो डाउट बेटा यहाँ पर देखो क्या है, अगर हम यहाँ पर हाइड्रोजन की बात करें तो देखो H single single P H, हालांकि ये भी आपका बेंजाइलिक है। और अगर हम यहाँ पर इसको ऐसे सी एच टू एच लिख दें तो देखो यहाँ पर H single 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 P H, ये भी आपका बेंजाइलिक है। लेकिन जब बेंजाइलिक ये भी है, बेंजाइलिक ये भी है बेटे, बात को समझना, बेंजाइलिक ये भी, बेंजाइलिक ये भी है, जरा समझिएगा बात को। तो थ्री डिग्री, टू डिग्री, वन डिग्री की बात तो होती ही होती है, क्योंकि बेंजाइलिक ये है और रेजोनेंस की बात भी, जब ये हटेगा तो भाई रेजोनेंस आएगा ना फ्री रेडिकल का, यहाँ फ्री रेडिकल बने, यहाँ रेजोनेंस आएगा, यहाँ फ्री रेडिकल। तो बेटा बताओ कहाँ पर एक्चुअली एक तो ये थ्री डिग्री है और दूसरा रेजोनेंस स्टेबलाइज भी होगा जब यहाँ फ्री रेडिकल बनेगा। तो बताओ बताओ S O C L two कहाँ पे सी एल, ये अल्केन है कि नहीं बेटे, अल्केन। ये क्या करता था, आर एच को S O two C L two, याद करो बेटा अभी अभी Reeds Reaction बताया था, आर एच को आर सी एल में करो, तो यानी ये एच को हटा के क्या है सी एल लगा देगा क्या, यानी कि ये कंपाउंड क्या बन जाएगा जब इसमें आप S O two C L two डाल दोगे, जब आप इसमें क्या डाल दोगे बेटा S O two C L two Reeds reaction, तो कितना आप पॉज करके करना बेटे इसको, है ना, ये, ये, तो ये तो सी एच थ्री ही रहेगा और यहाँ पर ये जो कंपाउंड आपका है क्या ये एच हट के यहाँ पे सी एल आ जाएगा। चलिए ये हो गया। अब इसके बाद अगर आप इसमें nbs डालोगे बेटे तो अब बताओ यार यहाँ पर तो है ही नहीं, लो हालांकि मोर डिग्री होगा बट यहाँ पर तो हाइड्रोजन है ही नहीं। अब यहीं पर ये वाला हाइड्रोजन है तो अभी से मतलब यहाँ से हाइड्रोजन हटेगा और यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, बी आर आएगा। देख लो आप कितना मस्त क्वेश्चन है, सी एल। तो यहाँ पर क्या बेटा C H two B R हो जाएगा, क्या C H two B R हो जाएगा, ये देखिए। और इसके बाद आप के एस एच जब आप डालोगे, जब इसके बाद के एस एच आप डालोगे बेटे, तो के एस एच डालोगे तो एस एच माइनस आपका मॉडरेट बेस है बेटे, और यहाँ पर इन दोनों की बात अगर हम करें तो बेटा इन दोनों में ये आपका बेटर लिविंग ग्रुप होता है, एस एन टू के थ्रू ये निकल जाएगा, तो यहाँ से बी आर निकल जाएगा और यहाँ पे एस एच माइनस अटैक कर देगा। तो जरा देखो है ना मेरा मस्त क्वेश्चन, आप देखते जाओ बेटा कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो C H two S H हो जाएगा और यहाँ पर आपका कुछ ये कंपाउंड और यहाँ पर सी एल, देखो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, चेक करो, yes this is the option. आ रही मजे, मजे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे बेटे, जबरदस्त। तो ये क्वेश्चंस बेटे आप देखो कि सारे तरह के, हर तरह के क्या क्या वेरिएशंस हो सकते हैं, वो सब मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ बेटे, वो सब मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो I hope ये क्वेश्चन भी आपका निपट गया। चलिए अब बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की, ये आपके सामने है, जरा देखिए गौर फरमाइए। nbs आपने टू मोल ले लिया बेटे, nbs आपने टू मोल ले लिया, तो टू मोल ले लिया मतलब तो यहाँ पर भी देखो बेटा आपका बेंजाइलिक हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी बेंजाइलिक हाइड्रोजन है। इसका मतलब क्या होगा कि अगर आपने nbs टू मोल ले लिया है, टू मोल nbs ले लिया है, तो जहाँ जहाँ बेंजाइलिक उड़ा लो उनको, तो यहाँ से बेंजाइलिक यहाँ से हटा लो और यहाँ से हटा लो, है ना। तो यहाँ पर आपका C H two B R हो जाएगा और यहाँ पर आपका सी एच और बेटा बी आर और सी एच थ्री। आप तो नहीं बोलोगे सर यहाँ पर अभी भी सर हम जब दूसरा मोल डालेंगे तो यहाँ पर भी सर एक हाइड्रोजन और भी, तो ये भी तो बेंजाइलिक है, ये भी तो हट सकता है, ये हटेगा बेटा तो माइनस आई आ गया ना, तो इसकी रिएक्टिविटी को डिक्रीज कर देगा, इसलिए ये वाला जाएगा। ये मैं आपको पीछे बता चुका हूँ। तो टू मोल में ये काम हो गया। अब इसके बाद आप KCN डाल रहे हो, KCN डाल रहे हो, आप जरा देखिएगा ध्यान से, गौर फरमाइए, गड़बड़ मत कीजिएगा। तो सी एन माइनस आपका मॉडरेट बेस है, मॉडरेट बेस है बेटे, सी एन माइनस जो है आपका मॉडरेट बेस है। अब थोड़ा ध्यान से और गौर फरमाए, मॉडरेट बेस है बेटे यहाँ पर, है ना, और मॉडरेट बेस है बेटा, और देखो यहाँ पर ये कार्बन टू डिग्री है और ये कार्बन आपका वन डिग्री है। कहानी समझ रहे हो? तो एस एन टू देने की कोशिश करेगा तो बेटा यहाँ से आपका क्या करेगा, बी आर को निकाल देगा, तो यहाँ से आपका बी आर निकल जाएगा। और जरा देखो ध्यान से कंपाउंड क्या बनेगा, क्या यहाँ पर सी एच टू और यहाँ पर सी एन लग जाएगा कुछ इस तरह से बेटा, यहाँ पर सी एच और ये बी आर ऐसे ही रह जाएगा and this will be C H three. So this option B is correct. कहानी क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और जरा ध्यान दीजिएगा, गौर फरमाइएगा, आराम से देख लीजिए, एकदम खटाक से होना चाहिए, खटाक से एकदम आंसर आना चाहिए, खटाक से। चलिए आपने पॉज करके ट्राई कर लिया होगा। चलिए बेटा, क्या यहाँ पर जो हाइड्रोजन लगा है इसको अगर हम ऐसे लिख लें, क्या ये बेटा hydrogen single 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 PH, ये ना तो बेंजाइलिक है ना ही ये अलाइलिक है, दिस इज अल्काइलिक, तो ये तो निकलने वाला है नहीं, यानी यहाँ से हाइड्रोजन आपका रिमूव नहीं होगा, इसका काम खत्म। बट यहाँ पर जो हाइड्रोजन लगा हुआ है, ये वाला हाइड्रोजन, जरा देखो, हाइड्रोजन सिंगल सिंगल पीएच, आहा भाई साहब गजब, इधर भी हाइड्रोजन लगा है, हाइड्रोजन सिंगल सिंगल पीएच। अब ये वाला जो हाइड्रोजन है बेटा ये टू डिग्री है, ये वाला जो हाइड्रोजन देखो एक दो तीन, ये थ्री डिग्री है, तो भैया रिएक्टिविटी थ्री डिग्री की ज़्यादा, थ्री डिग्री ज़्यादा स्टेबल आपका फ्री रेडिकल होगा, तो बेटा हाइड्रोजन यहाँ से निकलेगा और यहाँ पर nbs लग जाएगा, दिस इज योर बेंजाइलिक, इसको प्रीफर करेंगे तो यहाँ पे ब्रोमीन लग जाएगा, तो सी एच थ्री के साथ यहाँ पर ब्रोमीन, देखो ये सी एच थ्री के साथ यहाँ पर, ये देखो सी एच थ्री, यहाँ पर ब्रोमीन लग गया, option A is correct, this is the answer. अब बेटा बताओ, है ना, आपको पता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो हम आपको आगे करा रहे थे, अगर आप एक बार बुक उठा के देख लेना, एम एस चौहान, आपके ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन मैंने कवर कर लिए हैं। अब एक बार देखना, आपको मजा आ जाएगी, ठीक है। nbs क्यों बताया था मैंने आपको, क्यों बता रहा हूं एक्चुअली मैं, क्योंकि उसमें इस तरह के क्वेश्चंस बेटा बीच बीच में आते हैं। तो देखो सब्स्टिट्यूशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो चूंकि nbs में सब्स्टिट्यूशन भी है इसलिए इसलिए nbs को लिया, और चूंकि nbs के बिना काम चलता नहीं है organic chemistry में बेटे, nbs के बिना काम चलता नहीं है organic chemistry में, इसलिए nbs बताना बहुत जरूरी था।
कहानी क्लियर है ना। तो इनका आंसर की भी ये चार क्वेश्चन जो थे यहाँ पर लगा दिया था मैंने। चलिए तो आज की क्लास में इतने रखते हैं बेटा। आई थिंक आपको अलाइलिक बेंजाइलिक में अब तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हर तरह की जितनी वैरायटीज हो सकती हैं अलाइलिक बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन की वो कराई। अब नेक्स्ट क्लास में बेटा हम लोग पता है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन की बात करेंगे, कैटलिस्ट का फंक्शन क्या होगा इसका, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का फंक्शन क्या होगा और सम अदर फॉर्म और क्या क्या हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें कंप्लीट करेंगे और तब आपका nbs कंप्लीट होगा। देन यू विल कॉन्फिडेंट कि भैया nbs का कोई भी क्वेश्चन मिल जाए अब हम उड़ा सकते हैं, अब जरा सा भी टाइम लगेगा चुटकी में कर सकते हैं। तो बेटा अगर आपको पसंद आया है, सब कुछ ठीक लगा है तो like comment share and subscribe, है ना। ओके बेटे, and thank you so much बेटा, God bless you all, love you all. खूब पढ़ो, खूब लिखो, खूब आगे बढ़ो बेटा, है ना। और बाकी मेहनत आप भी करो, और मेहनत तो मैं ज़बरदस्त कर ही रहा हूँ बेटा। देखो प्रॉपर नोट्स बनाता हूँ, सब कुछ आपके लिए ला रहा हूँ, हर चीज़ सब कुछ, है ना, कि सब कुछ आपको मिल जाए, आपको कुछ भी अलग से एफर्ट लगाने की जरूरत ना पड़े बेटा, चाहे वो Jee Main हो, चाहे Neet हो, चाहे एडवांस हो, सारी चीज़ें कवर कर रहा हूँ बेटा, ठीक है। So okay, thank you, God bless you all, love you all, why not D.